हेलो एवरीवन, welcome आप सभी को छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती परीक्षा विषय गणित और उसमें वर्ग एक जो कि लेक्चरर या फिर व्याख्याता बोल सकते हैं, उसकी भर्ती की जो परीक्षा होने वाली है उसके लिए मैं आप लोगों की तैयारी करवाने वाला हूं। तो देखिए, पहले मैं इस पूरे विषय के बारे में या जो भर्ती प्रक्रिया जो है, जो पिछले बार जो भर्तियां हुई थी उस समय क्या रिकॉर्ड रहा था, ये सारी डिटेल आपके साथ डिस्कस कर लेता हूं और तैयारी किस तरह से करनी है वो चीज़ें। तो इसके पहले 2017 में, 2019 में और 2023 में तीन बार ये भर्ती परीक्षा हो चुकी है। 2017 में जो हुई थी वो पीआरएल और एनएलएल ये दो दो तरीके से हुई थी और 2019 और 2023 ये सबसे लेटेस्ट है जिसमें आपकी ये भर्ती परीक्षा हुई थी। तो इस भर्ती परीक्षा में कुल मिला के जो सिलेबस को अगर हम देखें तो ये 150 मार्क्स का टोटल पेपर होता है, जिसमें आपके 100 मार्क्स जो होते हैं वो गणित के होते हैं, आपके सब्जेक्ट स्पेशल होते हैं, सब्जेक्ट स्पेसिफिक होते हैं, और बाकी जो 50 नंबर होते हैं, बाकी जो 50 नंबर है वो जिसमें pedagogy हो गया, सामान्य हिंदी, english, कंप्यूटर और सामान्य ज्ञान, इस पे डिवाइडेड होता है। तो ये वाला जो 100 मार्क्स है जिसमें आपका पूरा गणित आता है, उसकी तैयारी मैं यहाँ पर आप लोगों को कराऊंगा। तो ये पूरे 100 मार्क्स पांच अलग अलग सेक्शंस में डिवाइडेड है और कुल मिला के अगर देखा जाए तो इक्यावन, फिफ्टी वन, फिफ्टी टू के आसपास इसके नंबर ऑफ चैप्टर्स बनते हैं, जिसको कि हम यहाँ पर क्रमबद्ध तरीके से कंप्लीट करेंगे। और अगर बात की जाए 150 अंकों में जो मैक्सिमम मार्क्स, सर्वाधिक मार्क्स जो अभी तक गया हुआ है वो 2019 में लगभग पैंसठ सत्तर के आसपास था और 2023 में भी लगभग इतने ही मार्क्स थे, पैंसठ सत्तर। मतलब 150 में अगर आप पैंसठ से 70 के बीच ला रहे हो तो मैक्सिमम स्कोर कर रहे हो। मतलब आप समझ सकते हो ये चीज कि इसका पेपर टफ आता है, इजी नहीं आता। माइनस मार्किंग होती है डेफिनेटली। सही आंसर पे एक नंबर और गलत आंसर पे वन पॉइंट वन बाय फोर या zero point two five number minus हो जाते हैं। तो आपको अच्छे से तैयारी करनी है, आपको ये टारगेट लेके चलना है कि ये जो गणित का जो विषय है इसमें 100 में आप 60 65 अगर स्कोर कर लेते हो तो आप बहुत ही एक सेफ साइड पे होगे या सुनिश्चित कर पाओगे कि वो सीट आपको मिल जाए। ठीक है, और आगे चलते हैं अब हम सिलेबस के ऊपर। तो मैं जल्दी से आप लोगों को एक बार सिलेबस डिस्क्राइब करता हूँ क्योंकि बहुत बड़ा है, तो मैं पूरी डिटेल में न जाके शॉर्ट में एक बार डिस्कस कर लूंगा। तो यहाँ पर ये जो मैं पढ़ाने वाला हूँ हिंदी और english दोनों ही भाषाओं में होगा और सारी चीजें आपको दोनों ही तरीके से मिलेंगी। सारे नोट्स जो आपको पीडीएफ में मिलेंगे वो दोनों भाषाओं में आपको मिल जाएंगे। तो सबसे पहले जो पहला चैप्टर जिससे ये स्टार्ट होता है वो है सेट्स या फिर समुच्चय। ठीक है, तो अगर आप इस पूरे सिलेबस को ध्यान से देखेंगे तो ये कंप्लीटली इलेवेंथ और ट्वेल्थ का सिलेबस है।
ग्यारहवीं और बारहवीं के पूरे सिलेबस को मैथ्स के अगर मिला दिया जाए तो वो इस लेक्चरर का सिलेबस बनता है, ठीक है। अब इसमें देखो, आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप अभी किस स्थिति में हो। आपने अभी अभी अपनी एमएससी बीएड कंप्लीट किया है, उस सिचुएशन में अगर आप इससे टच से बाहर हो तो आपको ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। यदि आप ऑलरेडी पढ़ा रहे हो या कुछ समय पहले पढ़ाए थे, उतने एक्सपर्टाइज नहीं हो, तो भी आपको थोड़ा सा अच्छे क्वेश्चंस लेवल के क्वेश्चंस इसमें सॉल्व करने पड़ेंगे, ठीक है। और अगर आप इसमें आप कई सालों से ग्यारहवीं बारहवीं पढ़ा रहे हो, मान लो आप यदि आप शिक्षक हो, तो आपको जे डबल ई लेवल या एडवांस्ड के लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, क्योंकि इनका जो क्वेश्चन पेपर का पैटर्न है वो उसी तरह का है, ठीक है। तो आप शुरुआत करेंगे बेसिक से, मतलब पहले आप अगर english मीडियम में है एनसीईआरटी की बुक या आर डी शर्मा की बुक या आर एस अग्रवाल की बुक फॉलो कर सकते हैं। हिंदी मीडियम से या छत्तीसगढ़ बोर्ड से अगर आप पढ़े हुए तो आप छत्तीसगढ़ बोर्ड में जो नवबोध प्रबोध वगैरह की बुक्स आती है आप उसको भी फॉलो कर सकते हैं। पहला फेज तो ये होना चाहिए, लेकिन आपको एडवांस्ड में जाने के लिए जे डबल ई के लेवल के क्वेश्चन सॉल्व करने पड़ेंगे, जो हालांकि मैं अपनी क्लास में पूरी तरीके से करवाऊंगा, बहुत सारे क्वेश्चंस। और जितने भी इसके पहले एग्जाम हुए हैं 2017, 19 और 23 के एग्जाम, उनके जितने भी क्वेश्चन हैं आपको हर क्लास में मिल जाएंगे, ठीक है। तकरीबन 80 घंटे की क्लास ये होंगी जिसमें हम ये पूरे चैप्टर करेंगे। हर एक क्लास में आपको 2 से 3 क्वेश्चंस मिलेंगे जो प्रीवियस ईयर आए हुए क्वेश्चंस, उसके अलावा और भी बहुत सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, ठीक है। तो जल्दी से एक बार सिलेबस को देख लेते हैं। सेट्स या समुच्चय सबसे पहला चैप्टर स्टार्ट होता है, फिर उसके बाद ये एक सीक्वेंस में बना हुआ है और हम कोशिश करेंगे कि इसी सीक्वेंस को फॉलो करेंगे। अगला जो चैप्टर आता है संबंध या फिर फलन, रिलेशन और फंक्शन, ये चैप्टर है। फिर उसके बाद आते हैं त्रिकोणमितीय फलन, इससे बहुत ज्यादा वेटेज होता है, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। आप जानते हैं ये थोड़ा टफ भी है, इसके क्वेश्चन बहुत बनते हैं और इसको अच्छे से पढ़ेंगे हम बिल्कुल, जिसमें सारी आइडेंटिटीज। अच्छा एक और चीज, आपको एक फॉर्मूला बुक बना के रखनी है। अगर आप लोगों को सुनिश्चित करना है अपना चयन तो आपके पास फॉर्मूला बुक पक्का होना चाहिए, जिसमें सारे फॉर्मूले जो हम करवा रहे हैं उसको नोट डाउन करते चले। हम तो पीडीएफ प्रोवाइड करेंगे, बट साथ में आपका हैंड रिटर्न भी होना चाहिए, रिटर्न प्रैक्टिस अच्छे से होनी चाहिए। तो ट्रिग्नोमेट्री में बहुत सारे फॉर्मूले हैं, वो अच्छे से करना है। फिर उसके बाद ये ट्रिग्नोमेट्री के ही सब कैटेगरी को इसने चैप्टर्स में डिवाइड करके रखा हुआ है। तो जैसे कि संयुक्त कोणों का अनुपात हो गया, या फिर रूपांतरण सूत्र, conversion formula, double angle, triple angle, multiple angle के फॉर्मूले हो गए। फिर ग्राफ जो हो गया ट्रिग्नोमेट्री का, इसमें कुछ एक चैप्टर का वेटेज थोड़ा कम होगा जो कि मैं आपको बता दूंगा, ठीक है।
इसके अलावा त्रिकोणमितीय समीकरण मतलब कि ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन हो गया, साइन कोसाइन। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं लगातार ट्रिग्नोमेट्री के चार पांच चैप्टर्स में इसने डिवाइड किया है। फिर ये एक बहुत छोटा सा चैप्टर है जिसका नाम है गणितीय आगमन का सिद्धांत, मतलब principle of mathematical induction. Chances इसके बहुत कम रहते हैं क्वेश्चन आने के, एक आध आएगा। सम्मिश्र संख्याएं मतलब कि कॉम्प्लेक्स नंबर, ये इंपॉर्टेंट है, इससे दो से तीन क्वेश्चंस आ सकते हैं। रैखिक असमिकाएं मतलब कि लीनियर इनइक्वालिटी, इससे भी एक से दो क्वेश्चन पक्का होंगे, पिछले बार भी लगभग आए हुए हैं। इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम, नेक्स्ट है क्रमचय मतलब कि परम्यूटेशन और कॉम्बिनेशन। ये दो चैप्टर लगातार आपको दिखेंगे, परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन, तो इनसे दो क्वेश्चंस लगभग बन सकते हैं इन दोनों को मिला के। फिर उसके बाद बायनोमियल थ्योरम या फिर द्विपद प्रमेय, इससे एक क्वेश्चन बन सकता है। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन आया था पिछले बार के एग्जाम में, मैं आपको बताऊंगा कौन-कौन से क्वेश्चंस आए थे। सीक्वेंस एंड सीरीज, ये थोड़ा बड़ा चैप्टर है, इंपॉर्टेंट भी है और ये दूसरे चैप्टर के साथ कंबाइन भी हो जाता है, तो इसको भी थोड़ा आपको अच्छे से करना पड़ेगा, ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत पड़ेगी, क्योंकि इसके क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री के साथ भी कंबाइन होके आ जाते हैं, इसके क्वेश्चन मैट्राइसेस के साथ भी आ जाते हैं, तो ये थोड़ा सा डिफिकल्ट जाएगा और ज्यादा प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, ठीक है। फिर आता है सरल रेखाएं मतलब कि स्ट्रेट लाइंस, ठीक है, ये भी, इसमें भी बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, एक से दो क्वेश्चन आने का चांस है इसमें से। अ, शंकु परिच्छेद मतलब कि कोनिक सेक्शन, जिसके अंदर सर्कल, पैराबोला और हाइपरबोला, इसके अलावा एलिप्स, ये चार पार्ट होते हैं इसके अंदर, तो उन चारों से मिला के तकरीबन दो से तीन क्वेश्चंस बन सकते हैं। फिर उसके बाद आता है इंट्रोडक्शन टू थ्री डी ज्योमेट्री, ये एक छोटा सा चैप्टर है, एक नंबर का क्वेश्चन सिर्फ एक ही आने का चांस है इसमें से। इसके बाद आगे अगर हम बढ़ते हैं तो लिमिट्स, जो सीमा जिसको बोल सकते हैं, तो डिफरेंशिएशन का जो फर्स्ट स्टेप है, ठीक है, जिसमें हम लिमिट स्टार्ट करते हैं, तो वहां से एक क्वेश्चन आएगा। इसके कुछ शॉर्टकट ट्रिक्स भी मैं आपको बताऊंगा, लिमिट्स के क्वेश्चन को कैसे जल्दी से जल्दी सॉल्व किया जा सकता है। और आप ये मान के चलिए एक क्वेश्चन तो इसमें से तय है आना। फिर उसके बाद आगे बढ़ते हैं हम अवकलन मतलब कि डिफरेंशिएशन, तो डिफरेंशिएशन से तो तीन क्वेश्चन चार क्वेश्चन लगभग बन जाते हैं, तो इसको हम अच्छे से करेंगे। फिर उसके बाद मैथमेटिकल रीजनिंग, छोटा चैप्टर है, वेटेज कम है, इससे बहुत रेयरली चांस है कि क्वेश्चन आए, अगर आ गया तो एक से ज्यादा तो नहीं आएगा। स्टैटिस्टिक्स में कई डायरेक्ट क्वेश्चन आए हुए हैं पिछले बार, जैसे कि मीन, मीडियन और मोड, और उसके अलावा स्टैंडर्ड डेविएशन। बिना कैलकुलेशन के सीधे ऑप्शन को देख के बताना कि इनमें से कौन सी सेंट्रल टेंडेंसी है और कौन सी नहीं है, इस तरह की चीजें आ सकते हैं, ठीक है, आई हुई है पिछले बार इनफैक्ट स्टैटिस्टिक्स।
आगे बढ़ते हैं अब हम प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता। प्रायिकता देखो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, एक तो ये आपको दिख रहा है जो इलेवेंथ का सिलेबस, ग्यारहवीं के सिलेबस का प्रोबेबिलिटी है, फिर बारहवीं के सिलेबस का भी प्रोबेबिलिटी है, तो दोनों आ सकता है। अब प्रोबेबिलिटी में देखो आगे बढ़ के ना वो प्रोबेबिलिटी के बाद रैंडम वेरिएबल भी है, तो वो चीजें भी हम डिस्कस करेंगे। इससे आप एक्सपेक्ट कर सकते हो दो से तीन क्वेश्चंस आ सकते हैं। फिर आगे अगर बढ़ते हैं तो रिलेशंस एंड फंक्शंस, तो आपको ये देखने को मिल रहा होगा कि ये चैप्टर रिपीट हो रहा है, थोड़ी देर पहले आया था फिर दोबारा आ रहा है, तो क्या डिफरेंस है? वो इलेवेंथ में जो पढ़ा हुआ रिलेशन फंक्शन था और ये जो ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ रिलेशन फंक्शन है, तो हम कोशिश करेंगे दोनों को कंबाइन करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पर जो तय है आने वाले क्वेश्चन वो है इक्विवेलेंस रिलेशन पे बेस्ड, और फंक्शन में अगर देखा जाए तो वन वन और ऑन टू फंक्शन पे बेस्ड क्वेश्चन पक्का आते हैं। आगे बढ़ते हैं अब हम बाइनरी ऑपरेशन, ये रिलेशन फंक्शन का ही एक पार्ट है, पिछले बार के एग्जाम में इससे एक क्वेश्चन आया हुआ है 2023 के एग्जाम, ठीक है। इसके बाद आते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, मतलब कि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन। तो ये एक इंपॉर्टेंट चैप्टर है, न सिर्फ आपके इसके क्वेश्चन फंसेंगे वो तो तय है, लेकिन इसका यूज होगा इंटीग्रेशन में भी, डिफरेंशिएशन में भी, तो इसका कंसेप्ट को अच्छे से समझना जरूरी है। फिर आगे बढ़ जाते हैं हम मैट्रिक्स, मतलब कि आव्यूह, तो इनके दो से तीन क्वेश्चंस पक्का है मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट को मिला के। थोड़ा सा यहाँ पर english से हिंदी में ट्रांसलेशन हुआ है तो आप समझ सकते हैं डिटर्मिनेंट है यहाँ पर, आप उस चीज को आ, समझ लीजिएगा। डिटर्मिनिस्टिक अगर लिखा हुआ है तो थोड़े से स्पेलिंग एरर यहाँ पर दिख जाएंगे आपको, बाकी हिंदी वाला एकदम परफेक्ट है। ओके, फिर आगे बढ़ते हैं मैट्राइसेस के और डिटर्मिनेंट के बाद इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स, मैट्रिक्स का व्युत्क्रम, आव्यूह का व्युत्क्रम, इससे क्वेश्चन बनेगा। Linear linear equation, system of linear equation solve करना, ये भी मैट्राइसेस और डिटर्मिनेंट को यूज करके, इससे क्वेश्चन बन सकता है एक क्वेश्चन, ठीक है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं कंटिन्यूटी, जैसा मैंने लिमिट्स में आपसे डिस्कस किया था, लिमिट्स और कंटिन्यूटी एक दूसरे से कनेक्टेड चैप्टर है, जो इलेवेंथ में आता है, कंटिन्यूटी ट्वेल्थ मतलब कि बारहवीं से स्टार्ट होता है। डिफरेंशिएबिलिटी डिफरेंशिएशन से रिलेटेड है पूरा, ठीक है। फिर उसके बाद डिफरेंशिएशन, तो अगेन ये डिफरेंशिएशन उस बार भी आया था थोड़ी देर पहले और बाद में भी, तो एक्चुअली जो सिलेबस इन्होंने दिया है वो ग्यारहवीं और बारहवीं का पूरा उठा के एक साथ डाल दिया है। हम उसको इस तरह से ऑर्गेनाइज करते हुए पढ़ेंगे कि एक सीक्वेंस बना रहे, ठीक है। तो यहां पर ये डिफरेंशिएशन आ गया। फिर उसके बाद सेकेंड ऑर्डर या फिर हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, और उसके बाद उन पे बेस्ड कुछ थ्योरम्स, जैसे कि लैग्रांजेस थ्योरम, रोलेस थ्योरम, ये सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे। एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव हो जाता है जिसमें rate of change of quantity मतलब राशियों के परिवर्तन की दर, ठीक है। इसके अलावा वर्धमान या ह्रासमान फलन मतलब कि इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग फंक्शन, ये सारे के सारे एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव है, तो ये चीजें देखेंगे। टेंजेंट एंड नॉर्मल्स का इक्वेशन निकालना, ये भी एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव का ही पार्ट है, ठीक है। उच्चिष्ट निम्निष्ठ फंक्शन फलन मतलब कि मैक्सिमम मिनिमा फंक्शन, ये चीजें भी हम इसमें डिस्कस करेंगे। इंटीग्रेशन यहां से स्टार्ट होता है। इंटीग्रेशन में ये सारे फॉर्मूले जो दिए हुए उन सबका एप्लीकेशन होगा, यहां पर यूज होने वाले हैं। इसके अलावा इनडेफिनेट और डेफिनेट दोनों पार्ट्स में ऑब्वियसली ये डिवाइड होगा। एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल, इससे एक आध क्वेश्चन आया हुआ है पिछले बार में। डिफरेंशियल इक्वेशन मतलब कि अवकल समीकरण, सदिश बीजगणित गणित मतलब वेक्टर अलजेब्रा, इसके बाद वेक्टर अलजेब्रा पे ही बेस्ड उसके और प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर्स, जिसमें हम ये देखेंगे डॉट प्रोडक्ट क्रॉस प्रोडक्ट मतलब कि अदिश गुणनफल और सदिश गुणनफल। फिर त्रिविमीय ज्यामिति मतलब थ्री डी, जिसमें इक्वेशन ऑफ लाइन और इक्वेशन ऑफ प्लेन दो तरह की चीजें आएंगी। रैखिक प्रोग्रामन छोटा चैप्टर है, एक क्वेश्चन तो लेकिन इसमें से आता ही है। और ये प्रायिकता जो आखिरी चैप्टर में आपसे डिस्कस कर रहा था, इससे दो से तीन क्वेश्चन आ सकते हैं, तो हम इलेवेंथ और ट्वेल्थ की प्रोबेबिलिटी को कंबाइन करके देखेंगे, ठीक है। तो ये कुल मिला के जो आप 51 चैप्टर्स देख रहे हो, ये 51 चैप्टर्स है। इसको मैं इस तरह से कंबाइन करके पढ़ाने वाला हूं कि आपको एक फ्लो बना रहे और एकदम जीरो से लेके, मान लीजिए अगर आप एकदम बिगिनर है, आप कहीं आप बहुत समय से छूट चुका है आपका ग्यारहवीं बारहवीं का गणित, तो शुरुआत से करते जाएंगे मेरे साथ में, तो एडवांस्ड लेवल तक हम आराम से पहुंच जाएंगे, ठीक है। चलिए तो शुरुआत करते हैं सबसे पहले चैप्टर से, जिसका नाम है सेट्स मतलब कि समुच्चय। तो यहां सबसे पहले मैं आपको कुछ बेसिक्स बता देता हूं सेट्स के बारे में और उससे रिलेटेड ऑपरेशंस के बारे में जो कि हम सेट्स में करते हैं। फिर उसके बाद हम सीधे क्वेश्चंस पे आ जाएंगे, ठीक है। तो ओवरव्यू देख लेते हैं एक बार, समुच्चय और उनका निरूपण मतलब कि सेट्स और उनका रिप्रेजेंटेशन। तो सेट होता क्या है? सेट का अगर डेफिनेशन बोला जाए english में तो वो है it is a well defined collection of objects, मतलब कि समुच्चय सुपरिभाषित वस्तुओं का क्या है, संग्रह है, ठीक है। अब किसी सेट को रिप्रेजेंट करने के, निरूपित करने की कौन-कौन सी विधियां हैं, तो यहां पर दो विधियां हैं। पहला तो है रोस्टर या फिर सारणीबद्ध रूप, रोस्टर फॉर्म या फिर बोलते हैं उसको टैबुलर फॉर्म, और दूसरा है समुच्चय निर्माण रूप मतलब कि सेट बिल्डर फॉर्म। तो आपको मैं समझाऊंगा कैसे हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं। दो तरीके होते हैं, एक होता है रोस्टर या फिर टैबुलर फॉर्म और दूसरा होता है सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। अब एक एग्जांपल लेते हैं, मान लिया जाए मैं एक सेट को डिफाइन करता हूं, सेट ए मेरे पास एक सेट है। अच्छा, सेट को हमेशा कैपिटल लेटर से रिप्रेजेंट करते हैं, जैसे कि कैपिटल ए एक सेट है। अब मैं लिखता हूं सेट ए के जो एलिमेंट मतलब कि इसके जो अवयव है, मान लिया जाए ये है वन टू थ्री फोर, ये इसके सेट के एलिमेंट है या फिर अवयव है। तो अभी जो मैंने सेट को लिखा है ये कौन से तरीके से लिखा है? टैबुलर फॉर्म में लिखा है या फिर बोल सकते हैं रोस्टर फॉर्म में लिखा है, सारणीबद्ध रूप से लिखा हुआ है। अब इसी को अगर आपको सेट बिल्डर फॉर्म में लिखना है तो किस तरह से लिखेंगे? तो आप ये देखेंगे कि ये जो इसके एलिमेंट है, इसके अवयव है, ये कौन सी प्रॉपर्टी रखते हैं या इसका क्या गुण है। तो ये सारी चीजें वन टू थ्री फोर, ये सारे एक नेचुरल नंबर है, मतलब प्राकृतिक संख्याएं हैं, और इनका मान पांच से छोटा है या ज्यादातर बोल सकते हैं कि ज्यादा से ज्यादा इसकी वैल्यू क्या है, फोर है। तो इसको अगर मैं दूसरे तरीके से लिखना चाहूं, a is equal to x, और x की वैल्यू क्या है, x की वैल्यू है, x किससे बिलोंग करता है, नेचुरल नंबर से, और x की वैल्यू क्या है, लेस देन और इक्वल्स टू फोर। ये मैंने जो लिखा है इसको किस फॉर्म में लिख दिया, सेट बिल्डर फॉर्म में। मतलब मैंने ये बताया कि a उन सारी वस्तुओं x का सेट है, समुच्चय है, जो कि x किससे बिलोंग कर रहा है, x किसका अवयव है, n का। n का मतलब होता है नेचुरल नंबर, मतलब प्राकृतिक संख्या। तो x की वैल्यू होनी है वन टू थ्री फोर, लेकिन यहां क्या कंडीशन है कि x फोर से बराबर या फोर से छोटा होना चाहिए। तो ये हो गया हमारा रोस्टर फॉर्म और ये हो गया हमारा सेट बिल्डर फॉर्म। क्लियर सबको ये? चलिए आगे बढ़ते हैं। जो बच्चे लाइव में ज्वाइन है वो आप अपने क्वेश्चन चैट बॉक्स में लिख सकते हैं, अगर कुछ डाउट हो तो स्पीड फास्ट या स्लो करना है जैसा भी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं सेट्स के प्रकार पे। तो सबसे पहला आपको जो प्रकार दिख रहा है यहां पर कौन सा है, रिक्त समुच्चय या फिर एम्प्टी सेट। सिंपल सा नियम है, अगर किसी सेट का कोई अवयव नहीं है तो वो क्या हो जाएगा, एम्प्टी सेट हो जाएगा, रिक्त समुच्चय हो जाएगा, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि एक से छोटी प्राकृतिक संख्याओं का समुच्चय क्या होगा, तो एक से छोटी कोई भी प्राकृतिक संख्याएं नहीं होती, तो उसका वो एक एम्प्टी सेट है, तो उसको हम इस तरीके से लिखेंगे, ये ब्रैकेट बना देंगे और अंदर में कुछ नहीं होगा, या फिर इसको फाई से भी डिनोट किया जाता है, दर्शाया जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, परिमित और अपरिमित समुच्चय, मतलब कि फाइनाइट और इनफाइनाइट सेट। नाम से ही समझ में आ गया, ऐसा सेट जिसमें फाइनाइट नंबर ऑफ एलिमेंट हो उसको फाइनाइट सेट बोलते हैं, जिसमें इनफाइनाइट हो वो इनफाइनाइट सेट। जैसे मान लीजिए मैंने एक सेट ए लिखा जिसके अवयव है वन टू थ्री फोर, जो सामने आपको दिख रहा है, तो इसमें फाइनाइट एलिमेंट है, कितने एलिमेंट है, सिर्फ चार, तो ये क्या हो गया, फाइनाइट सेट हो गया। अगर मैंने दूसरा सेट ए लिखा जिसके एलिमेंट है one two three four and so on, ये कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, कहां तक जा रहा है, अनंत तक, इनफाइनाइट तक, तो ये कैसा सेट हो जाएगा, इनफाइनाइट सेट हो जाएगा। क्लियर।
आगे बढ़ते हैं उपसमुच्चय मतलब कि सबसेट। तो सबसेट का मतलब क्या होता है? मान लीजिए हमारे पास एक सेट ए है जिसके एलिमेंट है वन टू थ्री फोर और दूसरा सेट बी है जिसके एलिमेंट है टू और फोर। तो बी के सारे एलिमेंट या बी के सारे अवयव ए के अंदर आ रहे हैं, तो एक बी को बोला जाएगा कि वो ए का कैसा है, सबसेट है, मतलब कि क्या है, उपसमुच्चय है। इसे किस तरह से दर्शाते हैं यहां देख लीजिए। यदि A small A capital A मतलब कि सेट ए का अवयव है और ये ये दर्शाता है कि वो बी का भी अवयव है, तो उस केस में ए को बी का सबसेट कहा जाएगा। क्लियर? अब यहां पर कुछ और चीजें जो कॉमन नोटेशन यूज होते हैं, जैसे कि कैपिटल आर। कैपिटल आर अगर आपको कहीं पर भी यहां दिखाई देगा तो उसका मतलब वो किसका समुच्चय है, वास्तविक संख्याओं का, मतलब कि रियल नंबर्स का सेट है। कैपिटल एन किसका सेट है, प्राकृतिक संख्याओं मतलब कि नेचुरल नंबर का सेट है। कैपिटल जेड किसका सेट है, पूर्णांकों का समुच्चय मतलब कि इंटीजर्स का सेट। और वैसे ही क्यू किसका सेट हो जाएगा, परिमेय संख्या मतलब कि रैशनल नंबर का, और टी हो जाएगा इररैशनल नंबर का सेट। तो देखिए यहां पर हम एक इंपॉर्टेंट नोट लिखा हुआ है उसको समझ सकते हैं। एन जो है वो किसका सबसेट है, जेड का, मतलब सारे नेचुरल नंबर जो है वो इंटीजर के अंदर आते हैं, सारे इंटीजर रैशनल नंबर के अंदर आते हैं, और सारे रैशनल नंबर किसके अंदर आते हैं, रियल नंबर के अंदर। इसलिए ये बोल सकते हैं कि रैशनल क्यू जो है वो आर का सबसेट, जेड जो है वो क्यू का सबसेट और एन जो है वो जेड का सबसेट। इसके अलावा टी जो कि इररैशनल नंबर मतलब कि अपरिमेय संख्या है, वो भी रियल नंबर का सबसेट होता है। तो रियल नंबर में अगर देखा जाए, नंबर सिस्टम आपको ध्यान में अच्छे से होना चाहिए। जो रियल नंबर है वो दो तरीके से डिवाइडेड होते हैं, एक होता है रैशनल नंबर जिनको p बाई क्यू के फॉर्म में लिखा जा सकता है, और दूसरा होता है इररैशनल नंबर जिनको p बाई क्यू के फॉर्म में नहीं लिखा जा सकता है। तो ये दोनों के दोनों रियल नंबर के सबसेट होते हैं। अब ये दोनों अपोजिट हैं क्योंकि t जो है वो क्या है, इररैशनल, Q जो है वो क्या है, रैशनल, तो Q T का सबसेट नहीं होगा। तो ये जो सिंबल आपको दिख रहा है उसका मतलब होता है नॉट ए सबसेट, तो Q T का सबसेट नहीं है, N T का सबसेट नहीं है, सिंपल सी चीज। इसके अलावा जो मैंने एक ये वाला सिंबल यूज किया था, इस सिंबल का मतलब क्या होता है, बिलोंग्स टू या का अवयव है। जैसे कि यहां पर वन जो है वो सेट ए का अवयव है, सेट ए का एलिमेंट है, तो हम क्या लिखेंगे, one belongs to set A. लेकिन अगर फाइव ए का अवयव नहीं है तो लिखेंगे five not belongs to set A. Clear ये चीज? तो ये हो गया कुछ सबसेट और उससे रिलेटेड टर्म्स और टर्मिनोलॉजी के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं हम इसके बाद सबसेट्स, अच्छा ये सारी चीजें जो आपने हिंदी में देखी वही चीजें english में भी आपको अवेलेबल है, तो आप देख लीजिएगा। आ, इसके बाद आते हैं इक्वल सेट्स। तो इक्वल सेट्स क्या होते हैं या समान समुच्चय क्या होते हैं? अगर मान लीजिए ए के सारे अवयव बी के अंदर है, बी के सारे अवयव ए के अंदर है, तो ए और बी कैसे सेट हो जाएंगे? इक्वल सेट हो जाएंगे। क्लियर? या दूसरे तरीके से इसे अगर परिभाषित करें, अगर ए बी का सबसेट है और यदि बी भी ए का सबसेट है तो इसका मतलब ए और बी दोनों आपस में इक्वल सेट, मतलब कि समान समुच्चय हो जाएंगे। क्या ये क्लियर है सबको? ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं अंतराल, मतलब कि इंटरवल। किसका अंतराल? आर का। आर का मतलब क्या है यहां पर? रियल नंबर। तो रियल नंबर के जो इंटरवल्स होंगे उसको एज ए सबसेट कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, वो चीजें हम यहां पर देख लेते हैं। यहां पर वही चीज english में लिखी है, अगले स्लाइड में वो आपको हिंदी, हिंदी और english दोनों लैंग्वेज में मिल जाएगी। तो मैं अभी इसमें एक बार आपको समझा देता हूं। यदि मान लीजिए ए और बी दोनों आर के एलिमेंट है, अवयव है, मतलब कि रियल नंबर के, ठीक है, ए का मान बी से छोटा है, और यदि आपको ऐसा दिख रहा है कि एक सेट जो कि सेट बिल्डर फॉर्म में लिखा हुआ है, कैसा लिखा हुआ है? एक्स का सेट, एक्स की वैल्यू ए से बड़ी होनी चाहिए, बी से छोटी होनी चाहिए, मतलब ए और बी के बीच में होनी चाहिए, लेकिन ए के बराबर और बी के बराबर नहीं हो सकती, ए से बड़ी और बी से छोटी। तो इसे लिखने का तरीका ये है जो आपको सामने यहां पर दिख रहा है, ए कॉमा बी लिख देंगे और ये वाले ब्रैकेट का यूज करेंगे। सेट में देखो हर ब्रैकेट का अलग-अलग मतलब होता है और वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे कि अगर हमने ऐसा लिखा ए कॉमा बी, इसका मतलब x का जो मान है वो a से बड़ा होना चाहिए, b से छोटा होना चाहिए, लेकिन a और b के बराबर नहीं हो सकता। अगर लिखा है a कॉमा बी और स्क्वायर ब्रैकेट लगा हुआ है, इसका मतलब है x का मान a से बड़ा या a के बराबर, b से छोटा या b के बराबर होना चाहिए, ये है इसका मतलब। और यदि ऐसा लिखा हुआ है करली ब्रैकेट के अंदर a कॉमा बी, इसका मतलब x का मान या तो सिर्फ a होगा या सिर्फ b होगा, समझ रहे हो ना, a और b यही दो मान होंगे, और इसका मतलब इनके बीच के आने वाले सारे मानों का सेट, ठीक है। अब कुछ चीजें और भी बता देता हूं, जैसे कि अगर मान लो इस सेट को आप नंबर लाइन में शो करते हो, रियल नंबर लाइन में, तो वो कैसे दर्शाया जाता है। तो देखो जैसे यहां पर आ गया सबसे पहले ए, क्योंकि ए का मान बी से छोटा है यहां पर लिखा हुआ है, यहां पर आ गया बी, बी का मान ए से बड़ा है। अब यहां पर क्या बोल रहा है, एक्स ए और बी के बीच में है, ए और बी के बीच में मतलब ये सारा पूरा, तो ये सारे नंबर जो इनके बीच में आ रहे हैं ये इस तरह से दर्शाया जाएगा नंबर लाइन में, ठीक है। और यदि ऐसा लिखा हुआ है करली ब्रैकेट स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर ए कॉमा बी, तो उसे किस तरह से दर्शाएंगे, तो उसे दर्शाने के लिए हम इसको भी, ये वाले बबल्स जो बना रहा हूं मैं, ये जो गोले बना रहा हूं, उसको भी हम भर देंगे। इसका मतलब इसका मान ए और बी भी होगा और उसके बीच के आने वाले सारे नंबर भी होंगे।
और यदि ऐसा करली ब्रैकेट में लिखा हुआ है मतलब इसमें हम सिर्फ दो चीजों को शो करेंगे, एक तो जहां पर ए आ रहा है और दूसरा जहां पर क्या आ रहा है बी। ये नंबर लाइन में दर्शाने का तरीका मैं आपको समझा रहा हूं कि इसमें interval as a subset of R में, ठीक है, मतलब कि अंतराल एक सब समुच्चय के लिए, सेट ऑफ रियल नंबर्स के लिए, ठीक है। फिर आ जाते हैं पावर सेट पे, मतलब घात समुच्चय। तो देखो पावर सेट क्या होता है। यदि मान लेते हैं, मान लेते हैं यदि हमारे पास एक सेट ए है, ठीक है, सेट ए के जो एलिमेंट्स हैं वो यदि वन कॉमा टू है, ये दो एलिमेंट है, तो अगर मैं इसके सबसेट की बात करूं कि कौन-कौन से सबसेट होंगे, तो उसका एक सबसेट होगा वन, दूसरा सबसेट होगा टू, तीसरा सबसेट क्या होगा वन कॉमा टू, और चौथा सबसेट क्या होगा एम्प्टी सेट, उसका एक सबसेट होगा। मतलब समझ रहे, इसके कितने सबसेट बने, एक दो तीन और चार। एम्प्टी सेट को फाइव से भी डिनोट करते, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था। तो इसके कितने सबसेट बने, चार सबसेट बने। क्लियर? तो इसके चार सबसेट है। उसी तरीके से मान लो एक सेट बी लेता हूं जिसके एलिमेंट है वन टू थ्री, तो अब बताओ इसके कितने सबसेट बनेंगे। तो उसका एक सबसेट बनेगा वन, एक सबसेट बनेगा टू, एक सबसेट बनेगा थ्री, इसके अलावा एक और सबसेट क्या बन सकता है वन टू, एक और सबसेट क्या बन सकता है टू थ्री, एक और सबसेट क्या बन सकता है वन थ्री, इसके अलावा और क्या बन सकता है वन टू थ्री पूरा आ सकता है, इसके अलावा और क्या बन सकता है फाइव, मतलब कि नल सेट। तो कितना हुआ एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, इसके कितने सबसेट बने, आठ सबसेट बने। उसी तरीके से अगर मान लो किसी सेट में चार एलिमेंट है तो कितने सबसेट बनेंगे, तो उसका जवाब है सोलह। अब ये कैसे कैलकुलेट होता है, तो सिंपल तरीका है, किसी भी सेट के नंबर ऑफ एलिमेंट को निकाल लो, जैसे कि n of A, n of A का मतलब होता है number of element in set A, समुच्चय ए में नंबरों की नंबर ऑफ अवयव, मतलब कि अवयवों की संख्या कितनी है। तो यहां पर कितनी है, दो है। अब यहां पर टू की पावर टू लगा दो तो कितना हो गया four. Number of element in set B निकालो, बी में अवयवों की संख्या कितनी है, सेट बी के अंदर कितने एलिमेंट है, तीन, तो इसके कितने सबसेट बनेंगे, टू की पावर थ्री मतलब कितना हो गया एट। समझ गए? इसी पे बेस्ड कई क्वेश्चंस आते हैं, मैं करवाऊंगा भी आपको आज, तो ध्यान से समझना, ठीक है। तो अगर मान लो किसी सेट सी के अंदर मान लेते हैं दस एलिमेंट है, दस अवयव है, तो उसके कितने सबसेट बनेंगे, तो उसका जवाब है टू की पावर टेन, जो भी आएगा उतने उसके सबसेट बनेंगे। समझ गए ये चीज? तो कभी भी आपको ये बोला जाए कि किसी भी सेट के कितने सबसेट बन सकते हैं, उपसमुच्चय बन सकते हैं, तो आपका जवाब होगा टू की पावर जितने भी उसमें अवयव हैं, जितने भी उसके अंदर नंबर है। क्लियर? तो वापस से आते हैं, पावर सेट क्या था? तो पावर सेट जो होता है वो सारे सबसेट का कलेक्शन होता है, समझ रहे हो? जैसे कि अगर मान लो सेट ए के इन सारे सेट ए के इन सारे सबसेट्स को एक मैं और ब्रैकेट के अंदर डाल दूं इस तरह से, ये हो गया, आ, सबसे पहले आ गया वन, फिर आ गया टू, फिर आ गया वन टू, फिर आ गया फाइव। तो इन सबको अगर मिला के एक बड़े वाले करली ब्रैकेट के अंदर लिख दिया जाए तो इसे बोल दिया जाता है पावर सेट ऑफ ए। समझ में आ गया ये चीज? और पावर सेट में कितने एलिमेंट होंगे? जितने इसके सबसेट होंगे। कितने होंगे? टू की पावर एन। तो इसमें भी सेम चीज है ना, number of element in power set बोला तो टू की पावर एन लगा देना, सिंपल। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब अब आते हैं वेन डायग्राम। तो सेट को रिप्रेजेंट करने के जो दो तरीके अभी हमने डिस्कस किए थे, कौन कौन से दो तरीके हमने डिस्कस किए? एक तो था टैबुलर फॉर्म, मतलब कि सारणीबद्ध तरीके से लिखो, जिसको रोस्टर फॉर्म भी बोलते हैं। और दूसरा जो हमने डिस्कस किया वो कौन सा था? सेट बिल्डर फॉर्म, जिसमें हम उनके गुणों को, उनकी प्रॉपर्टीज को लिखते हैं एलिमेंट्स के, अवयव के। ठीक है, अब तीसरा जो तरीका है वो है वेन डायग्राम। वेन डायग्राम मतलब कि सार्वत्रिक, मतलब कि एक ग्राफ है, समझ लीजिए, एक एक आकृति के थ्रू से हम दर्शा रहे हैं। ठीक है, तो चलिए इसे समझते हैं वेन डायग्राम क्या है और कैसे उसका मतलब होता है। और ये बहुत यूजफुल होता है कई सारे क्वेश्चंस को बहुत जल्दी सॉल्व करने के लिए, तो ध्यान से समझना। तो यहां पर क्या लिखा हुआ है, एक बॉक्स बना हुआ है। ये बॉक्स जो होता है ये यूजुअली ज्यादातर यूनिवर्सल सेट को दर्शाने के लिए यूज होता है। ठीक है, जैसे यूनिवर्सल सेट क्या होता है वो नीचे आपको लिखा हुआ दिख जाएगा और आप थोड़ा बहुत जानते भी होंगे। सार्वत्रिक समुच्चय, एक ऐसा चीज जिसके अंदर सारे के सारे सबसेट आते हैं, उसको बोलते हैं यूनिवर्सल सेट। समझ गए ये चीज? तो यहां पर अभी जो हम Z जिसको दर्शा रहे हैं एक बॉक्स से, वो एक यूनिवर्सल सेट है और उस यूनिवर्सल सेट को हम Z ले रहे हैं। Z का मतलब यहां पर क्या है? इंटीजर। समझ रहे? इंटीजर मतलब कि minus three, minus two, minus one, zero, one, two, three, four, five, six, पूर्णांक जिसे आप बोल सकते हैं। तो ये Z का मतलब ये है। Z इसका नोटेशन इसलिए यूज हुआ, जेलन एक जर्मन वर्ड है आई थिंक, तो उसी से ये Z लिया गया है। खैर वो सब अलग बात है। तो Z मतलब सेट ऑफ इंटीजर हो गया। तो सारे के सारे W, W का मतलब क्या होता है? होल नंबर। होल नंबर मतलब zero, one, two, three, four, five, six, ये सारे नंबर। तो ये सारे नंबर इंटीजर के अंदर आते हैं। और n का क्या मतलब हो गया? नेचुरल नंबर, मतलब कि वन टू थ्री फोर फाइव प्राकृतिक संख्या। तो वो किसके अंदर आते हैं? W के अंदर आते हैं। तो इसको हमने एक डायग्राम में शो कर दिया, इसी को हम बोलते हैं वेन डायग्राम। समझ में आया ये चीज? और मैं कुछ एग्जांपल से बताता हूं। मान लेते हैं कि U एक यूनिवर्सल सेट है। किसका यूनिवर्सल सेट है? ये एक यूनिवर्सल सेट है one two three four five six ऐसा करते हुए सारे नेचुरल नंबर का।
तो यहाँ पर हम यूनिवर्सल सेट जो बनाएंगे, यहाँ पर ये हमारा हो गया यू, जो कि नेचुरल नंबर्स को दर्शाता है। अब इसके अंदर अगर हम मान लेते हैं एक सेट ए जिसके एलिमेंट या जिसके अवयव है वन टू थ्री फोर, और दूसरा एक सेट बी ले लेते हैं जिसके एलिमेंट या अवयव है थ्री फोर फाइव सिक्स, तो इसे हम किस तरह से दर्शाएंगे? ए और बी दोनों यूनिवर्सल के सबसेट है, उपसमुच्चय है, तो दोनों यूनिवर्सल के अंदर आएंगे, तो ए कुछ बन गया इस तरीके से, बी भी बनेगा इस तरीके से गोला, लेकिन जो बी वाला सर्कल होगा, वृत्त बनेगा, क्या वो ए से कट करेगा एक दूसरे को? बिल्कुल करेगा, क्योंकि ए और बी में कुछ कॉमन एलिमेंट है, कुछ कॉमन अवयव है, वो कौन से हैं? थ्री और फोर। तो ये बन गया आपका बी वाला सेट। समझ में आया ये चीज? तो ये थ्री और फोर ये कॉमन एलिमेंट यहां पर आ गए। अब ये सेट ए अगर हम ले रहे हैं तो उसके बचे हुए अवयव कौन से हो गए? वन और टू हो गए यहाँ पर। और बी के कौन से अवयव हो गए? फाइव और सिक्स हो गए। तो ये बन गया आपका वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन, ठीक है। इस तरह से वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन बहुत यूजफुल होगा। आगे मैं आज ही क्वेश्चन करवाऊंगा तो आपको वो चीजें क्लियर हो जाएगी कि किस तरह से वेन डायग्राम का उपयोग करके हम बहुत मुश्किल प्रश्नों को भी बड़ी आसानी से और जल्दी से सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो ये यूनिवर्सल सेट भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, इसको यू से रिप्रेजेंट किया जाता है। यू और यूनियन, यूनियन भी एक ऑपरेशन होता है सेट का, तो उसमें थोड़ा कंफ्यूज नहीं होना, थोड़ा सा डिफरेंस दिखेगा आपको यू और यूनियन का जो सिंबल होता है दोनों में, ठीक है। तो ये हो गया वेन डायग्राम और उसके बारे में कुछ डिटेल्स। आगे बढ़ते हैं, अब ऑपरेशंस ऑन सेट पे आ जाते हैं, मतलब कि समुच्चय पे होने वाली संक्रियाएं। तो सबसे पहला जो ऑपरेशन हम देखेंगे वो है यूनियन ऑफ सेट्स, मतलब कि दो समुच्चयों का सम्मिलन। सम्मिलन आपको नाम से ही समझ में आ रहा है, या यूनियन मतलब कि मिला देना, ठीक है, दो सेट्स को मिला देना, इसे संघ भी बोल सकते हैं आप, ठीक है। तो ये कैसे होता है, जैसे कि अगर मान लो हमारे पास एक सेट ए है, दूसरा सेट बी है, और हम यदि ए यूनियन बी का मान निकालना चाहते हैं तो हम ए और बी दोनों में आने वाले अवयवों को मिला देंगे, या फिर हम एक ऐसा नया सेट बनाएंगे जिसमें वो सारे अवयव आएंगे, वो सारे एलिमेंट आएंगे जो कि या तो ए में आ रहे हैं या फिर किस में आ रहे हैं, बी में आ रहे हैं, मतलब कि ए और बी। क्लियर हुआ ये चीज? तो अब इसे देखते हैं कि वेन डायग्राम में कैसे दर्शाएंगे। तो जैसे मान लीजिए ये हो गया आपका यूनिवर्सल सेट, इसके अंदर आ रहा है सेट ए, सेट बी, दोनों के सारे अवयवों को मिला दो तो ये हो जाएगा ए यूनियन बी, जो यहां पर लाइन लाइन बन के आपको दिख रहा है। और वहीं अगर बात की जाए, ये हो गया आपका सेम, ये भी यूनियन है, लेकिन इन दोनों में क्या फर्क है, इसमें ए और बी में कॉमन अवयव है, कॉमन एलिमेंट्स हैं, लेकिन यहाँ ए और बी में कोई कॉमन एलिमेंट नहीं है। इस चीज पे मैं आऊंगा।
इसमें जब भी ए और बी में कोई कॉमन चीजें नहीं होती है तो ऐसे सेट्स को बोलता है, बोला जाता है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव सेट्स, जिनमें कोई कॉमन नहीं होता। आगे मैं डिस्कस करूंगा हालांकि वो चीज आपके साथ। तो ये हो गया यूनियन ऑपरेशन। अब देखो इसमें ना यूनियन ऑपरेशन में सबसे इंपॉर्टेंट वेन डायग्राम तो था ही, उसके अलावा इसकी प्रॉपर्टी भी है। तो एक एक करके फटाफट प्रॉपर्टीज देख लेते हैं। सबसे पहली प्रॉपर्टी या पहला गुण क्या है कि ए यूनियन बी और बी यूनियन ए का मान एक ही होता है, मतलब सेम है। दूध में पानी मिलाओ, पानी में दूध मिलाओ, अगर बराबर मात्रा में है तो बराबर है। तो उसी तरीके से A union B, B union A क्या होगा, सेम होगा। फिर क्या है, A union B union C का जो मान है वो इस तरह से, मतलब डिस्ट्रीब्यूट किया हमने, पहले इन दोनों का यूनियन लिया बाद में सी के साथ, या फिर इन दोनों को पहले लो लो ए को बाद में ले लो, दोनों से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। A union phi is equal to क्या होता है, ए। तरह के कुछ सिंपल क्वेश्चन भी आए हुए मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। ए यूनियन फाई मतलब क्या होता है, ए फाई मतलब खाली सेट, एम्प्टी सेट, रिक्त समुच्चय। तो अगर उसको ए के साथ मिलाए तो क्या मिलेगा, ए मिलेगा। A union A is equal to क्या हो जाएगा, ए। दोनों में सारी चीजें मिल जाएंगी तो वही चीजें रहेंगी, नया तो कुछ नहीं बनेगा। यू, यू का मतलब क्या है, यूनिवर्सल, और यूनिवर्सल का ए के साथ यूनियन लेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, यूनिवर्सल सेट मिल जाएगा, ठीक है। तो ये पांच प्रॉपर्टी जो आपको दिख रही है, गुणधर्म जो दिख रहे हैं, वो आपने देख लेना है और उसको लिख लेना है। अगर अभी आप साथ में बना रहे हैं तो मेरे साथ फटाफट हो जाएगा वो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर उसके बाद आते हैं समुच्चयों का सर्वनिष्ठ, मतलब कि इंटरसेक्शन ऑफ सेट्स। इंटरसेक्शन मतलब कि यहां पर हम कॉमन चीजें लेते हैं, ठीक है। जैसे कि अगर इसे हम डिफाइन करें, परिभाषित करें, ए इंटरसेक्शन बी, ये आपको इंटरसेक्शन का सिंबल दिख रहा है। ये उन सारे एलिमेंट एक्स का सेट होता है जो कि ए में आएंगे एंड, ये english का एंड है, हिंदी में उसके और बोल सकते हैं, ए में भी आना चाहिए और बी में भी आना चाहिए, ए और बी दोनों में आना चाहिए। तो ऐसे ऑपरेशन को बोलते हैं इंटरसेक्शन ऑपरेशन। क्लियर सबको ये चीज? तो यहां पर आप देख रहे हैं, यहां पर ए इंटरसेक्शन बी मतलब ये वाला रीजन है जिसको इस सिंबल से दर्शाया जा रहा है, कॉमन रीजन है। लेकिन अगर वही बात करें कोई दो सेट ऐसे हैं जिसमें कोई भी कॉमन नहीं है, तो उस सिचुएशन में ए इंटरसेक्शन बी क्या हो जाएगा आपका, फाई, मतलब कि एक नल सेट, रिक्त समुच्चय। और जब भी ऐसा होता है तो ऐसे सेट्स को बोला जाता है डिसजॉइंट सेट्स, ठीक है। डिसजॉइंट सेट्स मतलब अलग अलग, दोनों में कोई ज्वाइंट नहीं है, अनकॉमन है। क्लियर? ओके, इसके बाद आते हैं आगे प्रॉपर्टीज, मतलब कि गुणधर्म। किसके गुणधर्म, किसकी प्रॉपर्टीज, तो इंटरसेक्शन की। तो पहली प्रॉपर्टी जैसा यूनियन के साथ था, A union B, B union A, वैसे इंटरसेक्शन में भी लगेगा। दूसरी प्रॉपर्टी यहां पर देखते हैं क्या लिखा हुआ है, A in A intersection B intersection C. Order change कर दो, पहले इनको कर दो। देखो सिंपल सी चीज है, जैसा ये होता है ना टू इंटू थ्री।
इंटू फोर, तो पहले ऐसे करो मल्टीप्लाई, या तो टू इंटू थ्री करके फोर से कर दो मल्टीप्लाई, दोनों सेम है, बस वही चीज बता रहा है। फाइव इंटरसेक्शन ए क्या होगा, फाइव, यहाँ ये चीज ध्यान देना, फाइव मतलब एम्प्टी सेट, उसका इंटरसेक्शन ले रहे, कॉमन ले रहे, किसके साथ, ए के साथ, तो क्या मिलेगा, फाइव कुछ नहीं मिलेगा, खाली मिलेगा। यू इंटरसेक्शन ए क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, क्योंकि यू और ए के अंदर बहुत क्या कॉमन होगा, ए कॉमन होगा। जैसे यही मान लो ना, ये हो गया आपका यू, ये हो गया ए, तो दोनों में कॉमन क्या है, ये वाला सर्कल कॉमन है, तो बस ये आ गया, ठीक है। फिर उसके बाद आते हैं ये वाली प्रॉपर्टी ध्यान से समझना, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन हम करने वाले हैं। उसके पहले एक और बच गया था ए इंटरसेक्शन ए, तो वो ए ही होगा, आप समझ सकते हैं ए और ए में कॉमन क्या है, ए है। ये वाली प्रॉपर्टी को मैं सिंपल इस एग्जांपल से बताता हूँ। जैसे मान लीजिए दो गुणा तीन प्लस चार अगर लिखा हुआ है, तो उसको हम ऐसा डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं, दो गुणा तीन धन दो गुणा चार, तो बस वही चीज है। A intersection B union C है, तो पहले ए इंटरसेक्शन बी कर लिया, यूनियन ए इंटरसेक्शन सी कर लिया, खत्म, ठीक है। फिर उसके बाद देखो यही डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ अगर मैं यूनियन की जगह यहाँ इंटरसेक्शन लगा दूं तो भी होगा, ठीक है। तो बस वही चीज यहाँ पर लिखा हुआ है। तो ये कुछ प्रॉपर्टीज है इंटरसेक्शन की, जो कि एक ऑपरेशन है सेट्स पे लगने वाला। आगे बढ़ते हैं अब अगले टॉपिक के ऊपर, जिसका नाम है डिफरेंस ऑफ सेट। का ऑपरेशन बोल सकते हैं डिफरेंस ऑफ सेट, मतलब कि दो समुच्चयों का सब्सट्रैक्शन, अंतर, ठीक है। आपको यहाँ पर हिंदी और english दोनों में मिल जाएगा, तो देख लीजिएगा। तो अगर एक सेट ए है, दूसरा सेट बी है, और यदि आपको ए माइनस बी का मान निकालना है तो ए माइनस बी उन सारे अवयवों का समुच्चय होगा, उन सारे एलिमेंट का सेट होगा जो कि ए के अंदर आने चाहिए, और, और हिंदी वाला और बोल रहा हूं, और या english में बोल सकते हैं एंड बी के अंदर नहीं आने चाहिए। तो सिंपल सी बात है, ए माइनस बी में हम उन सेट्स को, उन एलिमेंट्स को लेंगे जो ए में आए बी में न आए। उसी तरीके से बी माइनस ए का मतलब जो बी में आने चाहिए लेकिन ए में नहीं आने चाहिए। अगर इसे वेन डायग्राम से समझा जाए तो देखिए ये वाला जो पार्ट है, अगर मैं इस वाले पार्ट को वेन डायग्राम के इस एरिया को, इस रीजन को अगर मैं शेड करूं तो ये किसे दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है ए माइनस बी को, मतलब उन अवयवों को जो कि ए के अंदर तो आ रहे हैं लेकिन किसके अंदर नहीं आ रहे हैं, बी के अंदर नहीं आ। ठीक है, वहीं अगर बात करते हैं इस वाले पार्ट की, तो ये वाला जो पार्ट आपको दिख रहा है ये किसे दर्शा रहा है, ये दर्शा रहा है बी माइनस ए को, मतलब कि वो बी के अंदर आ रहे हैं लेकिन ए के अंदर नहीं आ रहे। क्लियर सबको ये चीज? तो ये ए माइनस बी और बी माइनस ए मतलब कि डिफरेंस ऑफ सेट्स का वेन डायग्राम रिप्रेजेंटेशन।
अब आते हैं कॉम्प्लीमेंट ऑफ सेट, मतलब कि समुच्चयों का पूरक। तो ये क्या होता है उसको समझते हैं। जैसे कि मान लेते हैं मैंने एक यूनिवर्सल सेट एन लिखा जो कि सेट ऑफ नेचुरल नंबर है, तो नेचुरल नंबर मतलब 1 2 3 4 5 6 पूरे आएंगे। मैंने एक सेट ए डिफाइन किया कि उसके एलिमेंट है 1 1 3 5 7 ऐसा करते हुए सो ऑन। मतलब ये कौन से नंबर का सेट है, कौन से नंबरों का समुच्चय है, ये है विषम संख्याओं का, मतलब कि ऑड नंबर का सेट। तो अगर मुझे ए डैश निकालना है, ए डैश मतलब ए कॉम्प्लीमेंट या फिर पूरक निकालना है उस समुच्चय का, तो वो निकालने के लिए मैं क्या करूंगा, यूनिवर्सल सेट में से इसको हटा दूंगा। तो नेचुरल नंबर में से अगर मैं इन नंबरों को हटा दूंगा तो क्या बचेगा, 2 4 6 8 ये बचेगा। मतलब ये कौन से कौन से अवयवों का समुच्चय हो गया, ये हो गया set of even numbers, even natural number. तो सिंपल ये तरीका है किसी भी सेट का कॉम्प्लीमेंट या फिर पूरक निकालने का, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और भी कुछ चीजें इसमें डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पर अगर उसे हम उसे मतलब कॉम्प्लीमेंट को अगर परिभाषित करें किस तरीके से, सेट बिल्डर फॉर्म से, तो ये क्या लिखा हुआ देखो, ए डैश। ये तरीका भी आपको सीखना पड़ेगा क्योंकि कई बार क्वेश्चन क्या है ना, इन तरीकों से पूछे जाते हैं जो कि थोड़ा आ, जो भी परीक्षार्थी है उसको थोड़ी सी मुश्किलें जाती है इस तरह के क्वेश्चनों को, मतलब जब भी इस तरह से दर्शाया जाता है क्वेश्चन, इस तरह से बोलने का मतलब है सेट बिल्डर फॉर्म, ठीक है। तो ए डैश उन सारे एलिमेंट्स एक्स का एलिमेंट होगा जहां की एक्स किससे बिलोंग करे या किसके एलिमेंट हो, यूनिवर्सल के, लेकिन वो किसमें नहीं हो, ए में नहीं हो। अच्छा, इससे एक और चीज मुझे याद आई, अगर मान लो ये हमारा यूनिवर्सल सेट है यू, और यदि हम मान लेते हैं कि ये हमारा एक सेट हो गया ए, तो ए डैश को हम यहाँ पर वेन डायग्राम में कैसे दर्शाएंगे, तो ये वाला जो पूरा पोर्शन आपको दिख रहा है, ये पूरा पोर्शन किसे दर्शाएगा, ये पूरा पोर्शन दर्शाएगा ए डैश को। समझ में आया ये चीज, कॉम्प्लीमेंट को। तो ये हो गया कॉम्प्लीमेंट के बारे में। अब आगे बढ़ते हैं हम प्रॉपर्टीज। तो प्रॉपर्टीज या फिर गुणधर्म, तो कौन कौन से, सबसे पहला है कि अगर किसी भी सेट ए का और उसके कॉम्प्लीमेंट का यूनियन ले लिया जाए तो हमें क्या मिल जाएगा, यू, मतलब कि यूनिवर्सल सेट मिल जाएगा। तो आपको पता है ये हो गया, मान लो यूनिवर्सल सेट, ये हो गया सेट ए, तो सेट ए का मतलब ये वाले नंबर जो ए के अंदर आ रहे हैं। फिर उसके बाद बात करते हैं ए डैश या ए कॉम्प्लीमेंट, तो उसके अंदर कौन से नंबर आएंगे, जो ए के बाहर आएंगे, मतलब कि ये वाले आ गए पूरे। समझ में आए? तो जब इन दोनों को मिला देंगे तो क्या मिलेगा, पूरा का पूरा यूनिवर्सल सेट मिलेगा। फिर उसके बाद ए इंटरसेक्शन ए डैश, तो ये क्या होगा, फाई, मतलब कि ये ग्रीन वाले में और पिंक वाले में क्या कॉमन है, कॉमन लेते हैं ना इंटरसेक्शन में, कुछ भी नहीं, कुछ भी कॉमन नहीं, मतलब क्या हो जाएगा फाई।
अब ये तो चलो हो गया, इसके बाद डी मॉर्गन्स लॉ पे आते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट लॉ है तो ध्यान से समझना डी मॉर्गन्स लॉ क्या है। यहाँ पर ये बोलता है कि अगर ए यूनियन बी डैश ले रहे हैं, मतलब यूनियन लेने के बाद उसका कॉम्प्लीमेंट ले रहे हैं, तो ये किसके बराबर होगा? कॉम्प्लीमेंट्स के इंटरसेक्शन के बराबर होगा। मतलब कि सिंपल सा मतलब ये समझ लो, ये डैश को अंदर भेज दो तो क्या हो जाएगा? ए डैश, बी का क्या हो जाएगा? बी डैश, और ये जो यूनियन है ये पलट जाएगा और क्या बन जाएगा? ये इंटरसेक्शन बन जाएगा, खत्म। उसी तरीके से अगर मान लो ऐसा है, ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट है, तो कॉम्प्लीमेंट को अंदर भेजो तो ए कॉम्प्लीमेंट, इसका कॉम्प्लीमेंट क्या हो जाएगा? यूनियन, और बी कॉम्प्लीमेंट, बस खत्म। इसी को बोलते हैं डी मॉर्गन्स। नेक्स्ट प्रॉपर्टी, किसी भी सेट का अगर दो बार कॉम्प्लीमेंट ले तो वापस से वही सेट मिल जाएगा, आप करके देख सकते हैं कोई भी एक एग्जांपल लेके। अब अगला है कि यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट होता है एम्प्टी सेट और एम्प्टी सेट का कॉम्प्लीमेंट होता है यूनिवर्सल सेट। क्लियर ये चीज? जिस तरह से शून्य का रेसिप्रोकल, मतलब शून्य का रेसिप्रोकल क्या होता है? वन अपॉन जीरो, ठीक है, तो वो कितना हो जाता है? इनफाइनाइट, और इनफाइनाइट का रेसिप्रोकल क्या होता है? जीरो। इसी तरीके से ये चीज यहाँ पर भी लागू होती है। आगे बढ़ते हैं अब हम formula to solve practical problems on union and intersection of two, मतलब ऐसे कुछ फॉर्मूले जो कि यूज होंगे प्रैक्टिकल प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए जिसमें यूनियन और इंटरसेक्शन यूज होता है। तो देखो ये फॉर्मूला क्या लिखा हुआ है, ये फॉर्मूला प्रोबेबिलिटी में भी यूज होता है, ज्वाइंट प्रोबेबिलिटी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पर देखते हैं N of A union B, N का मतलब क्या है? नंबर ऑफ एलिमेंट, अवयवों की संख्या है किसके अंदर? ए यूनियन बी के अंदर। वो निकालने का फॉर्मूला है एन ऑफ ए, मतलब ए के अवयवों की संख्या प्लस एन ऑफ बी मतलब बी के अवयवों की संख्या minus N of A intersection B मतलब कि दोनों में आने वाले अवयवों की संख्या। तो आप इसे चाहे तो वेन डायग्राम से समझ सकते हैं बड़े ही आसानी से। जैसे वैसे हम इस तरह के क्वेश्चनों को वेन डायग्राम से ही बनाने की कोशिश करेंगे। मान लेते हैं ये सेट ए है, ये सेट बी है, तो एन ऑफ ए मतलब ए के अंदर आने वाले अवयवों की संख्या, तो हम इसके अंदर के पूरे काउंट कर लेंगे कितने हैं अवयव, कितने एलिमेंट। एन ऑफ बी मतलब बी में आने वाले अवयवों की संख्या, मतलब इस, इस वाले गोले के अंदर कितने आ रहे हैं वो काउंट कर लेंगे। लेकिन ये वाला जो पार्ट है, ये वाला पार्ट मतलब इंटरसेक्शन, ये दो बार काउंट हो गया, इसलिए उसे एक बार हटाना पड़ता है, इसलिए N of A intersection. Clear. अब यहां पर और क्या लिखा हुआ है, अगर ए इंटरसेक्शन बी फाई है, फाई मतलब कुछ कॉमन नहीं है, डिसजॉइंट सेट है, अलग अलग है, इस तरीके से दो गोले बन रहे हैं, दोनों अलग अलग बन रहे हैं, दोनों में कुछ कॉमन नहीं, तो उस सिचुएशन में N of A intersection B का मान क्या हो जाएगा? शून्य। तो N of A union B क्या होगा? N of A plus N of B, simple सा चीज।
अब ये एक बड़ा सा फॉर्मूला है n of A union B union C का। तीन सेट्स अगर आ जाते हैं तो उस सिचुएशन, तो आप फॉर्मूला देख लीजिए एक बार, बस एक चीज ध्यान दीजिएगा, वैसा जैसा इसमें बन रहा था वैसे ही है, माइनस यहाँ तीनों माइनस हो जाएगा और आखिरी में ये वाला पार्ट जो है ना प्लस हो जाएगा। लेकिन इस तरह के प्रश्नों को बनाने के लिए हम यूज करेंगे वेन डायग्राम का, जिसमें दो से ज्यादा सेट वाले क्वेश्चन आते हैं ज्यादातर, क्योंकि वो उससे ज्यादा आसानी से। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर? यहाँ पर सेट ए का मान आपको दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है सेट ए का मान? सेट ए का मान है वो सारे एलिमेंट x का सेट जहां की x क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर, और वो लेस देन टेन है, मतलब x की वैल्यू टेन से छोटी है, पॉजिटिव इंटीजर है। पॉजिटिव इंटीजर मतलब कि zero one two three four five six ये, लेकिन वो टेन से क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए। और कैसा नंबर होना चाहिए, ऑड नंबर होना नहीं, नहीं माफ कीजिएगा, उसका मान टेन से छोटा है और ये लिखा हुआ है टू की पावर एक्स माइनस वन क्या होना चाहिए, ऑड नंबर होना चाहिए, ये लिखा हुआ है ना। तो यहां पर पॉजिटिव इंटीजर मतलब कि one two three four five six ये होगा और ये वाला वैल्यू ऑड नंबर होना चाहिए। तो सबसे पहला और सबसे छोटा पॉजिटिव इंटीजर वन है, तो x का मान यहां पर एक डाल के देखो, x की वैल्यू अगर हम वन डालेंगे तो टू की पावर वन मतलब टू माइनस वन मतलब कितना हो जाएगा वन, जो कि एक ऑड नंबर है। इसका मतलब x का पहला एलिमेंट या पहला अवयव क्या होगा, वन। फिर x का अगला मान डालते हैं टू, x की वैल्यू डालते हैं टू, टू का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर, फोर माइनस टू मतलब कितना हो जाएगा थ्री। तो अगला तो इस थ्री आया, थ्री कौन सा नंबर है, ऑड नंबर है, मतलब x का मान टू भी हो सकता है। अब x का मान थ्री हो सकता है क्या, तो टू की पावर थ्री, तो टू की पावर थ्री कितना होता है eight, eight minus one seven, मतलब कि ऑड आया, तो ये भी हो सकता है। तो अब ये ध्यान दीजिए, अगर टू की घात में हम कोई भी नंबर डालेंगे one two three four five six, तो हमेशा हमको क्या मिलेगा, एक इवन नंबर मिलेगा। और इवन नंबर में से अगर हम वन माइनस कर देंगे तो वो नंबर हमेशा क्या होगा, ऑड होगा। इसका मतलब x का मान चाहे कुछ भी हो, ये हमेशा कैसा नंबर मिलने वाला है आपको, ऑड नंबर मिलने वाला है। तो इसमें एक एलिमेंट वन two three four five six सारे के सारे होंगे, लेकिन कहां तक, तो आपका जवाब है नाइन तक। क्यों नाइन तक? क्योंकि लेस देन टेन लिखा हुआ है इस वजह से। ठीक है, क्लियर सबको ये चीज? यहां पर देखो एक कंफ्यूजन हो रही है और कई बच्चों को, जो कि मैं देख रहा हूं यहां पर ना, ये जो सेट ए है वो x का सेट है, इनकी वैल्यू का सेट नहीं है, समझ रहे? यहाँ पर टू की पावर x माइनस वन का जो मान आएगा उसे हमें नहीं लेना है, हमें किसे लेना है? X का वो मान लेना है जो कि इस कंडीशन को जस्टिफाई करे, मतलब इस कंडीशन के लिए सही हो। तो x का मान ये सभी रख सकते हैं। क्या ये सारे बच्चों को क्लियर है? एक बार कंफर्म कर देना, प्रीति तिवारी एक बार कंफर्म कर सकते हो आप, ठीक है, ओके। तो ये होगा फर्स्ट पार्ट का आंसर। सेकेंड में क्या लिखा हुआ है? C का मान निकालना है और C सारे x का सेट है और ये वाली कंडीशन होनी चाहिए, ये वाली कंडीशन फॉलो होनी चाहिए, मतलब x की वैल्यू इस समीकरण को सत्यापित करनी चाहिए। तो अब देखते हैं इस समीकरण का हल निकालते हैं, इस इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालते हैं। तो इस इक्वेशन का सॉल्यूशन निकालने के लिए हम इस नंबर को या इस समीकरण को वो मिडिल टर्म स्प्लिट करके x का मान निकालते थे, वही करना है। तो किसमें स्प्लिट होगा ये? ये स्प्लिट होगा 8x और माइनस वन एक्स में स्प्लिट हो जाएगा। यहां से क्या कॉमन आएगा? X, ये बच जाएगा x प्लस एट, यहाँ निकलेगा माइनस वन तो ये आ जाएगा x प्लस एट। तो दो फैक्टर मिल जाएंगे, एक तो ये और दूसरा ये, जिससे आपको x के दो मान मिलेंगे। क्या क्या और कौन कौन से मान मिलेंगे? एक आ जाएगा वन और दूसरा क्या आ जाएगा माइनस एट। क्लियर ये चीज? तो यहां पर x के जो दो मान आए वो सेट C के अवयव होंगे या एलिमेंट होंगे, तो वो क्या आ जाएगा वन कॉमा माइनस एट। ठीक है, तो यहां पर देख सकते हैं आप इस तरह से कंडीशन फॉलो हो। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं अब हम आ, अगले एग्जाम्पल की तरफ। तो क्या लिखा हुआ है? दो फाइनाइट सेट हैं, ठीक है, have m and n elements. तो एक सेट है, मान लेते हैं ए, जिसके कितने एलिमेंट है? M एलिमेंट है, मतलब ए में नंबर ऑफ एलिमेंट की अगर बात की जाए तो वो है m। और दूसरा सेट जो है उसमें कितने एलिमेंट्स हैं? N, मतलब number of element in B, set B वो कितना है? N। समझ रहे हैं ये चीज? तो दोनों में अवयवों की संख्याएं m और n दी हुई है। The total number of subset of first, मतलब कि पहले वाले सबसेट के, पहले वाले सेट के, the total number of subset of first set is 56 more than total number of subset of second set. मतलब इसके उपसम उप समुच्चयों की संख्या जो होगी, वो इसके उप समय समुच्चयों की संख्या से कितनी ज्यादा है? 56। तो इसके जितने सबसेट है और वो इसके सबसेट से 56 ज्यादा है। तो सबसेट्स कैसे निकालते हैं हम? मैंने आपको बताया था, अगर जितने भी एलिमेंट है उसको 2 की पावर में लगा दो, तो 2 की पावर m, ये पहले वाले सेट के उपसमुच्चयों की संख्या, सबसेट्स का नंबर। दूसरे वाले सेट के सबसेट्स का काउंट क्या होगा? 2 की पावर n। क्लियर ये चीज? तो ये दोनों के नंबर ऑफ सबसेट्स हो गए। अब बोल रहा है आगे क्वेश्चन में, the values of m and n are respectively, m और एन का मान क्या होगा? तो देखो इसके सबसेट इससे कितने ज्यादा है? 56 ज्यादा है, मतलब कि 2 की पावर m माइनस 2 की power n is equal to कितना हो गया? 56। क्लियर? क्योंकि इसमें ज्यादा है इससे, तो इसलिए अगर इसमें से इसको घटाएंगे तो क्या मिलेगा? 56 मिलेगा। अब बड़ा सिंपल सा तरीका, ऑप्शन डाल के देख लो। तो 2 की m की जगह पे 7 और m की जगह पे 6 डाल दो, तो 2 की पावर 7 माइनस 2 की पावर 6, क्या ये 56 आएगा? चेक करो, मेरे ख्याल से नहीं आएगा, आप देख सकते। फिर अब ये वाला मान डाल लो, 2 की पावर 5 माइनस 2, तो 2 की पावर 5 कितना होता है? 32, 32 माइनस 2 मतलब कितना हो जाएगा? 30, ये भी नहीं आएगा, ठीक है। फिर उसके बाद 6 और 3 डाल दो, तो 2 की पावर 6 माइनस 2 की पावर 3, 2 की पावर 6 कितना होता है? 64, 2 की पावर 3 कितना होता है? 8, 64 में से 8 माइनस करो तो क्या बचेगा? 56, करेक्ट। मतलब ऑप्शन क्या हो जाएगा? समझ में आया किस तरीके से इसको निकालेंगे? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Two finite sets have m and n element. तो उसी तरह का प्रश्न है, एक दो फाइनाइट सेट है, पहले में m एलिमेंट है, दूसरे में n है। The number of subsets of first set is 112 more than the second set. तो वही चीज है, पहले में m एलिमेंट है तो कितने सबसेट होंगे? 2 की पावर m। दूसरे में n एलिमेंट है तो उसके कितने सबसेट होंगे? 2 की पावर n। अब ये बोल रहा है कि पहले सेट के सबसेट की जो संख्या है वो दूसरे वाले से ज्यादा है, कितनी ज्यादा है? 112, 112। अब इसमें से अगर हम माइनस करेंगे 2 की पावर m माइनस 2 की पावर n, तो ये कितना आना चाहिए? 112 आना चाहिए। अब बताइए m और n का मान क्या होगा? तो वही काम जो हमने पिछली बार केस में उठा के डाल के देख लो। तो अगर मैं m की जगह पे 4 और n की जगह पे 7 डालूंगा तो कैलकुलेट करने की कोई जरूरत नहीं, वो क्या आएगा? नेगेटिव। तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया, ये नंबर छोटा हो जाएगा, ये नंबर बड़ा हो जाएगा। अब m की जगह पे 7 और n की जगह पे 4 डालूंगा तो 2 की पावर 7 कितना होता है? 128, 128। 2 की घात 4 कितना होता है? 16। कितना आएगा दोनों का डिफरेंस? 112। तो यस, ऑप्शन बी जो है वो आपका सही जवाब है। ठीक है, आगे बढ़ते अगले प्रश्न की। तो चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है।
F1 किसका सेट लिखा हुआ है? F1 है पैरेललोग्राम्स का सेट, मतलब कि समांतर चतुर्भुजों का समुच्चय। F2 किसका सेट है? रेक्टेंगल्स का। F3 किसका सेट है? रोम्बस का। और F4 किसका सेट है? स्क्वायर्स का। तो अभी ये जो सारी चीजें मैंने यहां पर बताया ना पैरेललोग्राम, तो ये सारे के सारे पैरेललोग्राम की फैमिली के मेंबर है, क्योंकि सारे रेक्टेंगल भी पैरेललोग्राम है, सारे रोम्बस भी पैरेललोग्राम है, सारे स्क्वायर भी क्या है? पैरेललोग्राम है। तो इसका मतलब F2, F3, F4 सारे के सारे पैरेललोग्राम है। क्लियर ये चीज? अब यहां पर लिखा हुआ है F5 किसका सेट है? ट्रेपेजियम का। F5 है ट्रेपेजियम का सेट है, ठीक है। अब क्वेश्चन में ये बोल रहा है then F1 may be equal to, तो F1 का मान किसके बराबर होगा? तो यहां पर ध्यान से समझना, F1 मतलब क्या है? पैरेललोग्राम। तो मैंने क्या बताया, रेक्टेंगल, रोम्बस, स्क्वायर, ये सारे मतलब कि आयत, समचतुर्भुज और वर्ग, ये सारे के सारे समांतर चतुर्भुज के ही प्रकार हैं, ठीक है। तो F1 का मान किसके बराबर होगा? तो इन सब का यूनियन ले लो, इन सब का यूनियन लोगे तो आपको एक समांतर चतुर्भुज ही मिलेगा। तो मतलब F1 का मान किसके बराबर होगा? F2 union F3 union F4 union F1 के बराबर होगा। सिर्फ F5 उसमें नहीं आएगा। F5 क्या है? एक ट्रेपेजियम है, इस वजह क्लियर? आप आंसर डायरेक्टली कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, क्या लिखा हुआ है इस प्रश्न में, जल्दी से देखते हैं। यहां लिखा हुआ है S। S किसका सेट है, किसका समुच्चय है? सारे पॉइंट्स का, सारे बिंदुओं का जो कि एक स्क्वायर के अंदर आ रहे, एक वर्ग के अंदर आ रहे। टी किसका सेट है? उन सारे पॉइंट का, उन सारे बिंदुओं का जो कि किसके अंदर आ रहे हैं? एक ट्रायंगल के अंदर, त्रिभुज के अंदर आ रहे हैं। और सी उनका सेट है जो सारे पॉइंट्स या बिंदु किसके अंदर आ रहे हैं? सर्कल के अंदर आ रहे हैं। If triangle and circle intersect each other, यदि त्रिभुज और वृत्त एक दूसरे को कट कर रहे हैं, काट रहे हैं एक दूसरे, और वो दोनों किसके अंदर आ रहे हैं, किसके अंदर कंटेंट है? स्क्वायर के अंदर कंटेंट, उसके अंदर इनमें से कौन सी चीज सही होगी? तो देखिए इसको सॉल्व करने के लिए ना एक काम करते हैं, हम ये सारी चीजें बना देते हैं। एक सबसे पहले एक स्क्वायर बना देते हैं, मतलब एक वर्ग हमने बना दिया, ठीक है। इसके अंदर अब हम बना देते हैं एक सर्कल, तो ये हो गया मान लीजिए एक सर्कल, और इसके अंदर एक बना देते हैं त्रिभुज, ये बन गया हमारा त्रिभुज, ठीक है। ये इस तरह से कुछ बना दिया है ना। तो जैसा कि प्रश्न में लिखा हुआ है कि ये सारे सर्कल के अंदर हैं और ये एक दूसरे को काट रहे हैं, एक दूसरे को काट रहे हैं, मतलब कि ये देखो यहाँ पर ये एक दूसरे का कट हुआ तो ये इन लोगों के बीच में क्या आ गया, कॉमन एरिया, क्लियर।
अच्छा, अब इन सेट को भी लिख देते, एस मतलब ये वाला सेट हो गया, टी मतलब ये ट्रायंगल का सेट हो गया, और सर्कल का सेट क्या हो गया, सी। अब क्वेश्चन में बोल रहे हैं इसमें कौन सी चीज सही है, तो एक बार देखते हैं, S intersection T intersection C, मतलब कि ऐसा पॉइंट या ऐसे बिंदुओं का समुच्चय जो तीनों के अंदर आ रहा है, क्या ऐसा है? तो हाँ है, वो ये वाला है। तो ये फाइव हो गया क्या, एम्प्टी सेट हो गया क्या? नहीं, गलत हो गया। S union T union C is equal to C, अगर हम सभी को मिला दे, किसको मिला दे, ये स्क्वायर के अंदर आने वाले सारे बिंदु, सी के अंदर आने वाले, टी के अंदर वाले, सबको मिला दे, तो क्या वो सी के बराबर होगा? गलत, वो किसके बराबर होगा? एस के बराबर होगा। तो ये ऑप्शन भी गलत। अब देखते हैं S union T union C, मतलब कि अगर हम एस के अंदर वाले बिंदु, सी के अंदर वाले बिंदु, टी के अंदर आने वाले सारे बिंदु को मिला दे तो किसके बराबर होगा? वो एस के बराबर होगा, थोड़ी देर पहले मैंने बोला। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसका? ऑप्शन सी। ठीक है, ऑप्शन डी भी आप चेक कर सकते हैं, एस यूनियन टी और एस इंटरसेक्शन सी अलग होगा। क्लियर, उसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी। यस, कई बच्चों का करेक्ट आंसर आ चुका था। चलिए अगले प्रश्न में आते हैं। ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है। चलिए, तो क्या लिखा हुआ है यहाँ पर, पहले आपने अगर क्वेश्चन पढ़ लिया है तो इसमें लिखा है आर सेट है, किसका सेट है, किसका समुच्चय है? पॉइंट्स का, बिंदुओं का, जो कि इनसाइड द रेक्टेंगल है, मतलब कि एक रेक्टेंगल, एक आयत के अंदर है, जिसकी साइड, जिसकी भुजाओं का मान क्या है, ए और बी। ए और बी दोनों का मान एक से बड़ा है और दो साइड्स जो है वो किसके अलोंग है, मतलब किस डायरेक्शन में है, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस के डायरेक्शन में है। तो वो कुछ इस तरीके से बोल रहा है, ये हो गया हमारा एक्स एक्सिस, ये हो गया हमारा वाई एक्सिस, और यहाँ पर जो लेंथ है वो है ए, जो ब्रेड्थ है वो हो, हो गई बी। इस तरह का रेक्टेंगल बन रहा है, ये है ए, ये हो गया बी, इस तरह से बता रहा है। ठीक है, अब ये बोल रहा है कि इनके अंदर आने वाले सारे बिंदुओं का, सारे पॉइंट्स का जो सेट होगा, तो देखते हैं इसमें कौन सा होगा। सबसे पहले लिखा है x का जो मान होगा या इनके अंदर आने वाले जो बिंदु होंगे उनका x कोऑर्डिनेट होगा जीरो और a के बीच में, जिसमें उनका मान जीरो भी हो सकता है और a भी हो सकता है। तो ये गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि अगर जीरो है तो वो वो इस रेक्टेंगल, इस आयत के अंदर नहीं है, ये उस आयत पे है। तो ये छोटा सा वर्ड का डिफरेंस है, मैं आपको बता रहा हूं। अगर मान लो हम कोई भी एक रेक्टेंगल बनाते हैं तो रेक्टेंगल पूरे प्लेन को तीन पार्ट में डिवाइड करता है। एक तो आउटसाइड मतलब इसके बाहर का पार्ट, एक इनसाइड मतलब इसके अंदर का, और तीसरा होता है on the rectangle. On the rectangle मतलब उस पे, तो ये वाला बिंदु, तो यहाँ पर हम ये वाली कंडीशन नहीं लेंगे। क्यों नहीं लेंगे? क्योंकि उस रेक्टेंगल पे नहीं होना चाहिए, उसके अंदर होना चाहिए, set of the point inside the rectangle, तो ये दोनों गलत हो जाएगा। तो इसी तरीके से सारे इस तरह की इनइक्वालिटी को, जिनको स्लैक इनइक्वालिटी बोलते हैं, उसे हम नहीं लेंगे। तो किसको लेंगे फिर? जिसमें दोनों में ये चीजें इंक्लूडेड नहीं है, मतलब इन दोनों। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा यहाँ पर? ऑप्शन डी करेक्ट होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न क्या लिखा हुआ है देखते हैं। In a class of 60 students 25 students play cricket. तो एक 60 बच्चों की एक कक्षा है जिसमें 25 बच्चे जो है वो क्रिकेट खेलते हैं, इस टेनिस खेलते हैं और 10 बच्चे ऐसे हैं जो दोनों खेलते हैं। अब आपको ये पता लगाना है कि ऐसे बच्चों की संख्याएँ जो दोनों नहीं खेलते हैं, प्ले नाइदर, मतलब न क्रिकेट खेलते हैं और ना ही टेनिस खेलते हैं, ऐसे कितने बच्चे हैं, ठीक है। तो चलिए इसको मैं दोनों तरीके से आप लोगों को एक बार समझा देता हूं, पहले तो फॉर्मूले से और दूसरा वेन डायग्राम से, ताकि दोनों कंसेप्ट क्लियर हो जाए। तो हम सबसे पहले वो क्लास का जो काउंट है वो हो गया हमारा यूनिवर्सल सेट, इस तरीके से देख लेते हैं, ठीक है। यूनिवर्सल सेट मतलब उसको हम यू से डिनोट कर देंगे। उसके बाद क्या हो गया, 25, मतलब कि 25 बच्चे ऐसे हैं जो क्रिकेट खेलते हैं, तो ये क्रिकेट खेलने वाले सेट को हम ए ले लेते हैं जो कि कितना है 25। फिर 20 बच्चे जो है वो क्या खेलने वाले हैं, टेनिस खेलने वाले हैं, तो ये टेनिस खेलने वाले को हम बी ले लेते हैं, ये 20 है। और 10 बच्चे जो है वो क्या खेलते हैं, दोनों खेलते हैं, तो दोनों खेलने वाले वो कहाँ पर आएगा, यहाँ पर। तो हम वेन डायग्राम से सबसे पहले अंदर वाले के एंट्री करेंगे, मतलब कि 10 जो दोनों है। अब 25 क्रिकेट है लेकिन दोनों खेलने वाले 10 है, तो सिर्फ क्रिकेट खेलने वाले मतलब कि जो यहाँ पर का काउंट आएगा, सिर्फ क्रिकेट खेलने वाले कितने होंगे, तो 25 माइनस दस मतलब कितना हो जाएगा 15। और सिर्फ टेनिस खेलने वाले मतलब ये वाला काउंट कितना आएगा, तो देखो टेनिस खेलने वाले 20 है लेकिन 10 दोनों खेलने वाले हैं, तो 20 में से 10 घटा दो तो कितना आ जाएगा 10। समझ गए ये चीज। इसका मतलब जो इन दोनों में से कोई भी एक खेल खेलते हैं, या तो क्रिकेट या तो टेनिस, अगर उनकी संख्या का मान निकालना है, काउंट निकालना है, तो सबको ऐड कर देंगे, तो कितना आ जाएगा 35। क्लियर हुआ ये चीज। तो 35 ऐसे स्टूडेंट हैं जो दोनों खेलते हैं, लेकिन दोनों में से कोई एक खेल खेलते हैं या दोनों खेलते हैं, खेलते हैं लेकिन। और कुल स्टूडेंट्स का काउंट कितना है, संख्या कितनी है, 60। तो 60 में से 35 खेलते हैं, तो कितने हैं जो कुछ नहीं खेलते, प्लेइंग नाइदर, तो आंसर होगा इसका 60 में से 35 को माइनस कर दो, कितना आ जाएगा ये 25। तो 25 ऐसे बच्चे होंगे जो कुछ भी नहीं खेलते। तो ये वेन डायग्राम से अगर कॉमन सेंस लगा के आप निकालते हो, फॉर्मूले से निकालना है तो कैसे निकलेगा, ध्यान से समझना।
तो कुल विद्यार्थियों की संख्या कितनी हो गई? 60। तो एन ऑफ यू, एन का मतलब नंबर ऑफ या फिर संख्या, किसकी संख्या? यूनिवर्सल सेट में अवयवों की संख्या 60। 25 क्या खेलते हैं? क्रिकेट, तो इसको एन ऑफ ए ले लेते, क्रिकेट खेलने वालों को सेट ए मान लेते हैं, वो हो गए 25। एन ऑफ बी, टेनिस खेलने वाले को बी ले लेते, तो टेनिस खेलने वाले बी है 20। अब दोनों खेलने वाले मतलब क्या हो गया? N of A intersection B हो गया, तो वो कितना दिया हुआ है? 10 दिया हुआ है, ठीक है। अब अगर हम ये निकाले कि N of A union B, मतलब कि ये काउंट की या तो वो क्रिकेट खेलते या फिर ये टेनिस खेलते, दोनों में से कुछ भी खेलते, आइदर दिस और दिस। तो इसका फॉर्मूला थोड़ी देर पहले हमने लिखा था, N of A plus N of B minus N of A intersection B, याद होगा आपको। तो यहां पर इनका मान रख देंगे तो क्या हो जाएगा, 25 धन 20 माइनस 10, तो कितना आ जाएगा ये 35। तो या तो क्रिकेट या तो क्रिकेट या तो टेनिस खेलने वालों की संख्या ये होगी। अब हमको निकालना है नाइदर, मतलब दोनों नहीं खेलने वाले। तो दोनों नहीं खेलने वाले का मतलब क्या होता है, ना ही ए मतलब ए डैश एंड ना ही बी मतलब कि बी डैश, ये हो गया। अब इसको निकालने के लिए देखो कैसे लिखते हैं डी मॉर्गन्स लॉ, मैं पूरी फंडामेंटल तरीके से बता रहा हूं ताकि घुमा फिरा के भी पूछे अगर क्वेश्चन को तो आपको तकलीफ ना जाए। तो डी मॉर्गन्स अभी मैंने बताया था, तो डी मॉर्गन्स के हिसाब से A union B whole dash होगा, याद आ गया होगा आपको। अगर A union B whole dash है, डैश अंदर जाता है, ए डैश इंटर। अब इसे लिखने का तरीका क्या होगा, इसे लिखने के लिए किसी का भी अगर कॉम्प्लीमेंट निकालना होता है तो हमने बताया था यूनिवर्सल में कितने अवयव है उसमें से क्या माइनस कर दो, इसको माइनस कर दो तो आपको मिल जाएगा ये काउंट। तो यूनिवर्सल में कितने एलिमेंट थे 60, माइनस ये कितना आ गया 35, तो आंसर कितना हो जाएगा 20। ठीक है, तो मतलब आपको ये ध्यान रखना है, आप चाहो तो वेन डायग्राम से डायरेक्टली निकाल सकते हो या फिर ये सारे फॉर्मूले तरीके से। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक और प्रश्न अगर मान लो इसमें पूछ लिया जाता सिर्फ क्रिकेट खेलने वालों की संख्या क्या है, तो वेन डायग्राम से आप सारे काउंट इजीली निकाल लोगे। वो कितने हैं 15। सिर्फ टेनिस खेलने वाले कितने हैं 10। ठीक है, चलिए आते हैं अगले प्रश्न पे। यहां पर लिखा हुआ है कि एक शहर में कितने व्यक्ति हैं 840, जिसमें से 450 लोग हिंदी पढ़ते हैं, 300 लोग english और 200 लोग दोनों पढ़ते हैं। समझ गए? अब क्या बताना है आपको कि number of person who read neither, मतलब कि उन व्यक्तियों की संख्या जो दोनों नहीं पढ़ते। तो ये प्रैक्टिस के लिए मैंने दिया, जस्ट पिछला क्वेश्चन इसी टाइप का बनाया। तो ये क्या हो गया हमारा यूनिवर्सल सेट, जिसके अंदर कितने लोग आएंगे 840। फिर इसके अंदर आ गया सेट ए, जो कि मान लेते हैं हिंदी बोलने वाला है, और सेट बी जो कि english बोलने या पढ़ने वाला जो भी है, ठीक है। और 200 लोग दोनों वाले हैं, तो 200 का जो काउंट है वो दोनों वाला है, तो 200 यहां पर आ गया। अब सिर्फ हिंदी बोलने वाले कितने, तो हिंदी बोलने वाले 450, तो सिर्फ हिंदी बोलने वाले तो 450 में से 200 घटा दो तो कितना बच गया, 250। english बोलने वाले 300, दोनों बोलने वाले 200, तो सिर्फ english बोलने वाले 300 माइनस 200 मतलब कितना हो गया, 100। तो कुल मिला के ऐसे व्यक्ति जो कि या तो english या हिंदी दोनों में से कोई बोलते या पढ़ते, जो भी लिखा है आप उसमें मत जाइएगा, तो english या हिंदी दोनों में से कोई भी एक पढ़ने वाले व्यक्तियों की संख्या कितनी है, तो अगर यदि आप इसे जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, साढ़े चार सौ, सौ, पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ। तो साढ़े पाँच सौ लोग ऐसे हैं जो या तो हिंदी या तो english पढ़ते हैं। अब कुल व्यक्ति कितने थे उस पूरे टाउन में, 840। तो 840 में से ये घटा दो, कितना, 550, तो कितना आ जाएगा आपके पास, 290। तो 290 उनकी संख्या है जो दोनों में से कुछ भी नहीं पढ़ते हैं। क्लियर? चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अब हम आगे बोनस क्वेश्चंस के लिए रेडी रहना। अब क्वेश्चंस का लेवल थोड़ा सा टफ होने वाला है, तो ध्यान से समझना। और आखिरी के दो क्वेश्चंस, एक क्वेश्चन जो मैंने लिया है वो पिछले साल 2023 में आया हुआ क्वेश्चन है और उसके पहले वाला क्वेश्चन 2019 वाला क्वेश्चन है, तो वो आप जल्दी से देख लेना, इसके बाद थोड़ी देर में ही आने वाला है वो, ठीक है। उसके पहले ये क्वेश्चन क्या लिखा है क्वेश्चन में, एक सर्वे ने ये शो किया कि 63% लोग जो है वो एक न्यूज चैनल देखते हैं, जबकि 76% कोई दूसरा चैनल देखते हैं, अनदर चैनल। अगर x परसेंट लोग दोनों देखते हैं तो आपको ये बताना है कि x का जो मान है वो इनमें से किसके बीच में होगा, ठीक है। तो बड़ा सिंपल सा कंसेप्ट है, आपको आप इसको देखो, पढ़ो और कोशिश करो कि अगर आप ये बना लोगे तो बहुत अच्छा, ठीक है। तो 63% न्यूज चैनल, 76% कोई दूसरा चैनल, x परसेंट दोनों, तो कितने लोग हैं जो कि, तो x का जो मान होगा वो क्या होगा ये। तो अगर आप वेन डायग्राम से बनाना चाहें तो वेन डायग्राम से बना सकते हैं, या फिर अगर आप फॉर्मूले से बनाना चाहें। फिलहाल मैं आपको ये इसका सॉल्यूशन बता देता हूँ क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन है, हमें जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन। तो एन ऑफ ए मतलब कि जो न्यूज़ चैनल देखने वाले लोग हैं वो कितने हैं, 63%।
एन ऑफ बी दूसरे कोई चैनल देखने वाले लोग, तो वो कितने हैं? 76%, तो 76। N of A intersection B मतलब कि दोनों देखने वाले लोग, तो वो कितने हैं? एक्स डी, और आपको एक्स का मान निकालना है। क्लियर? अभी यहाँ पर देखो, यहाँ पर पूरे 100% लोगों में, ऐसा जरूरी तो नहीं है कि पूरे के पूरे कुछ देखते हो, हो सकता है कुछ लोग कुछ भी नहीं देखते हो। क्लियर हुआ ये चीज? तो यहाँ पर अगर हम मैक्सिमम माने कि पूरे 100 के 100 लोग अगर देखते हैं, ठीक है, तो उस समय ये काउंट कैसा बनेगा समझना। एन ऑफ यू मतलब यूनिवर्सल सेट का काउंट हम क्या ले लेंगे? 100। तो और जिसको कि हम N of A union B से दर्शाएंगे। क्यों ए यूनियन बी? क्योंकि हमने ये माना कि पूरे 100 के 100 देखते, मान लेते हैं कोई ना कोई चैनल। तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा? N of A union B is equal to N of A plus N of B minus N of A intersection बन जाएगा। ठीक है, अब ए यूनियन बी का मान कितना हो गया? 100। एन ऑफ ए का मान कितना है? 60। एन ऑफ बी का मान क्या है? 76 माइनस एक्स। अब अगर इसे सॉल्व करोगे तो ये एक्स आ गया इधर, ये कितना हो जाएगा? ये आ जाएगा 979 और ये आ जाएगा 139। 139 माइनस 100 मतलब कितना आ गया? 39। तो उस केस में x का जो मान आएगा वो कितना आएगा? 39। ये उस सिचुएशन में ले रहे हैं जब हम सभी लोग ये मान रहे हैं कि सभी लोग टीवी देखते हैं। तो ये जो x का मान है वो सबसे मिनिमम मान है, सबसे लोवेस्ट वैल्यू है। लेकिन अगर मान लो सभी लोग नहीं देखते, अगर 99 लोग देखते होंगे तो x का मान क्या आ जाएगा इस केस में? एक, एक बढ़ जाएगा, मतलब कितना आ जाएगा यहाँ पर? 40। समझ रहे हैं ये चीज? तो अभी ये चीज हमें नहीं पता कि सभी देखते हैं कि नहीं देखते, तो इसलिए x का मान 39 नहीं है, 39 उसका सा-, उसका मिनिमम वैल्यू है, कम से कम 39 लोग हो। लेकिन अब ज्यादा से ज्यादा कितने हो सकते? तो देखिए ज्यादा से ज्यादा जो है 63% लोग जो है वो क्या देखते हैं? न्यूज चैनल। तो x का मान जो है वो 63 से एक्सीड नहीं कर सकता, उससे ज्यादा नहीं हो सकता। तो x का जो मान होगा वो मिनिमम कितना होगा? 39, 39 से ज्यादा या उसके बराबर, और मैक्सिमम कितना जाएगा वो 63, क्योंकि इंटरसेक्शन है ना, अ, यहाँ पर x जो है वो 63 और 76% लोगों का इंटरसेक्शन है, तो कभी भी वो 63 से ज्यादा नहीं हो सकता। तो इसलिए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा इसका? ऑप्शन सी करेक्ट होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न आपको सामने दिख रहा है, यहाँ पर एक सेट ए है और सेट बी है। सेट ए जो है ये ऑर्डर्ड पेयर का सेट है। ऑर्डर्ड पेयर क्या होते हैं वो हम आगे डिस्कस करेंगे, लेकिन पहले ही आ गया था तो पहले लेता हूँ। मतलब सेट ए के एलिमेंट सिर्फ एक्स नहीं है, वो एक्स कॉमा वाई का सेट है, समझ रहे हैं।
और यहाँ पर y जो है वो कैसे डिफाइंड है, y का जो मान होगा वो क्या होगा, वन अपॉन एक्स, जहां की x zero नहीं हो सकता और वो क्या होगा, एक रियल नंबर, मतलब कि वास्तविक संख्या। वहीं सेट B इस तरह से डिफाइंड है कि सेट B के अवयव, उसके एलिमेंट होंगे x कॉमा y, और y का जो मान होगा वो क्या होगा, माइनस एक्स, और x क्या होगी, एक वास्तविक संख्या। तो ये पूछ रहा है कि A इंटरसेक्शन B का इनमें से कौन सा मान होगा या A यूनियन B का क्या ये वाला मान सही होगा। देखिए किस तरह से निकालेंगे। सबसे पहले ये चीज सबसे इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से डिफाइन होता है x और y का मान क्या होगा। तो यहां पर अगर देखा जाए y का मान क्या बोल रहा है, वन अपॉन एक्स, और यदि यहां देखा जाए तो y का मान क्या बोल रहा है, यहां पर माइनस एक्स बोल रहा है। अब इंटरसेक्शन मतलब दोनों चीजें होनी चाहिए, ये भी होना चाहिए एंड ये भी होना चाहिए। तो यहां से y का मान माइनस एक्स अगर मैं डाल दूं तो ये क्या हो जाएगा, y की जगह पे minus x is equal to one upon x, ये x इधर जाएगा तो minus x square is equal to one, इस माइनस को इधर भेज देते हैं तो x square is equal to minus one, जिससे आपका x का मान क्या आ जाएगा, रूट माइनस वन। तो रूट माइनस वन एक वास्तविक संख्या नहीं है, एक रियल नंबर नहीं है, ये एक इमेजिनरी नंबर है, काल्पनिक संख्या है, ठीक है। और यहां पर क्या दिया हुआ है, x का मान क्या होना चाहिए, रियल नंबर होना चाहिए। इसका मतलब ये दोनों चीजें अगर हम लेंगे तो हमें एक रियल नंबर नहीं मिलेगा, एक रियल नंबर नहीं मिलेगा मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन में कोई रियल नंबर नहीं होगा, कोई रियल नंबर नहीं होगा मतलब क्या होगा, नल सेट होगा। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, option C, null set, empty set, ये आंसर करेक्ट होगा। क्लियर सबको ये? चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। तो अगला प्रश्न है कुछ इस तरह से, क्या लिखा हुआ है, A and B are two sets, A और बी दो सेट्स हैं, और यहां पर आपको इस तरह का एक्सप्रेशन दिया, इसका मान इनमें से किसके बराबर है ये आपको बताना है। क्या लिखा हुआ है यहां पर, ए और बी दो सेट्स हैं, A intersection A union B का मान किसके बराबर होगा ये पूछ रहे हैं। तो सबसे पहले ना हम कुछ इस तरह से बना लेते हैं, मान लेते हैं ये हो गया सेट ए, मान लेते हैं ये हो गया सेट बी, है ना। अब यहाँ पर ए यूनियन बी की बात करें तो ए यूनियन बी कौन सा सेट बनेगा, वाला सेट बन जाएगा ए, समझ गए। अब ए यूनियन बी के बाद किसका इंटरसेक्शन लेना है, उसका ए के साथ। तो ए यूनियन बी का अगर मैं ए के साथ इंटरसेक्शन लूं, ए मतलब ये, तो दोनों में कॉमन क्या आ रहा है, देखो कौन सा एरिया है जो दोनों लाइनों में आ रहा है, तो कौन सा एरिया है वो पूरा ए का एरिया, कौन सा आंसर करेक्ट होगा इसका, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए ये क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है, यदि x और y ये दो सेट्स है, x डैश क्या डिनोट करता है, x का कॉम्प्लीमेंट, पूरक, और तो इसका मान क्या होगा, किसका मान पूछ रहा है ये यहाँ पर, ये पूछ रहा है x intersection x union y whole dash, इसका मान क्या होगा। डी मॉर्गन्स लगाना पड़ेगा, थोड़ी प्रॉपर्टी थोड़े गुणधर्म जो हमने देखे थे ऑपरेशंस के वो यहाँ पर लगेंगे। तो अगर मैं यहाँ पर डी मॉर्गन्स लॉ लगाऊंगा, जो कि मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था, तो ये कॉम्प्लीमेंट अंदर जाएगा, तो क्या बन जाएगा ये एक्स का कॉम्प्लीमेंट, यूनिवर्सल का कॉम्प्लीमेंट उल्टा इंटरसेक्शन, और ये क्या हो जाएगा वाई डैश हो जाएगा। समझ में आया ये चीज? फिर लगेगा डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ। डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ मतलब एक्स इंटरसेक्शन ये वाला नंबर, एक्स इंटरसेक्शन ये वाला नंबर या ये वाला सेट, तो ये बन जाएगा एक्स इंटरसेक्शन एक्स डैश, ठीक है। फिर नहीं एक मिनट, ये दोनों में इंटरसेक्शन, तो एक्स इंटरसेक्शन एक्स डैश को हम एक साथ लिख देते हैं, इन दोनों को हमने इस तरह एक साथ लिख दिया, और इंटरसेक्शन ये वाला नंबर आ जाएगा, मतलब क्या आ गया ये वाई डैश आ गया। अब प्रॉपर्टी से रिकॉल करो, x intersection x डैश क्या होता है, तो x intersection x डैश होता है फाई, मतलब कि नल सेट। नल सेट का अगर किसी भी सेट के साथ इंटरसेक्शन लेंगे तो हमें क्या मिलेगा, नल सेट मिलेगा। तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, फाई। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन सी। तो ये हो गया अगला सवाल। नेक्स्ट आते, अब ये प्रश्न जो आपको सामने दिख रहा है ये 2019 के एग्जाम में आया हुआ प्रश्न है, सबसे पहला प्रश्न है 2019 के जो लेक्चरर की जो भर्ती परीक्षा हुई थी उसके सेट ए का पहला प्रश्न यही था। तो यहाँ पर क्या दिया हुआ है, यहाँ एक यूनिवर्सल सेट यू इसने बताया है। यूनिवर्सल सेट यू किनका सेट है, देखो इसका एक शॉर्टकट भी बताऊंगा कैसे हम जल्दी समझेंगे। यूनिवर्सल सेट यू किसका सेट है, जो इस इक्वेशन के सॉल्यूशन होंगे। तो ये घात पांच का एक पॉलिनोमियल है, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे या इनकी वैल्यू निकालेंगे तो हमें x के पांच मान मिलेंगे, ठीक है। तो उनके पांच मानों को पूरा निकालने के लिए क्या करना है, देखो इनको x की घात पांच माइनस सिक्स एक्स की power four plus eleven x की power three minus six x square is equal to क्या हो गया, जीरो। सबसे पहले तो एक्स स्क्वायर को निकाल लो कॉमन, तो क्या बच जाएगा x cube minus six x square plus eleven x minus six is equal to zero. तो यहां से एक्स स्क्वायर जीरो हो गया, जिससे एक्स के दो मान जीरो और जीरो मिलेंगे, मतलब एक तो जीरो आ गया, बाकी जो मान होंगे एक्स के वो इनको सॉल्व करने से मिलेगा। तो अब इसको पूरा सॉल्व नहीं करना, एक देखो मैं तरीका बताता हूँ कैसे करो। एक्स इसने डिफाइन किया, फिर इसने क्या लिखा है ए, तो सेट ए आप कैसे निकालोगे, इस वाली इक्वेशन को सॉल्व करके। ये वाली इक्वेशन कैसे सॉल्व होगी, x square minus middle term split करते ना, minus two x minus three x plus six, इधर से क्या कॉमन निकल जाएगा, इधर से x, तो क्या बच जाएगा x माइनस टू, इधर से क्या कॉमन निकलेगा माइनस थ्री, तो क्या बच जाएगा x माइनस टू। मतलब इसका फैक्टराइजेशन होगा x minus two और x माइनस थ्री, जिससे x का दो मान मिलेगा, वो क्या होगा, एक टू और दूसरा थ्री। तो सेट ए के जो एलिमेंट होंगे वो होंगे टू कॉमा थ्री, ये समझ गए। और सेट ए, और यहां पर देखो यूनिवर्सल सेट की बात कर रहे हैं हम, यूनिवर्सल सेट का एक एलिमेंट जीरो आ चुका है, बाकी हमने नहीं निकाला, लेकिन यहां से पता चल गया कि टू और थ्री है, मतलब एक एलिमेंट टू है और एक एलिमेंट थ्री है, क्योंकि ये यूनिवर्सल है तो ए उसका क्या होगा, सबसेट। ठीक है, अब उसी तरीके से इसके भी मिडिल टर्म को स्प्लिट करके सॉल्व करेंगे तो ये माइनस टू और माइनस थ्री में स्प्लिट होगा, जिससे आपको x के दो मान मिलेंगे, एक मिलेगा वन और दूसरा मिलेगा टू, जिससे b के जो एलिमेंट होंगे वो वन और टू आएंगे। अब देखिए b भी यूनिवर्सल का सबसेट होगा, मतलब ये जो वन है वो भी यूनिवर्सल का एलिमेंट होगा, तो यहाँ पर ये एक और एलिमेंट क्या आ जाएगा वन, तो जीरो दो बार, बाकी वन टू थ्री भी आएगा। आपको अगर डाउट है तो उसमें रख के चेक कर लीजिए। ये आगे यूनिवर्सल। अब इस प्रश्न में क्या बोल रहा है, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट का मान क्या होगा। तो ए इंटरसेक्शन बी निकाल लो, तो ए इंटरसेक्शन बी का जो मान होगा वो क्या आएगा, दोनों में कॉमन क्या है टू, और यहां पर क्या लिखा हुआ है उसका कॉम्प्लीमेंट। तो ए इंटरसेक्शन बी का कॉम्प्लीमेंट निकालने के लिए हम यू में से माइनस कर देंगे किसको, ए इंटरसेक्शन को। तो U universal set, universal set यहां पर कौन सा है, zero one two three four वाला, जीरो वन टू थ्री वाला, उसमें से हम टू को हटा देंगे तो क्या बच जाएगा, जीरो वन और थ्री बच जाएगा। मतलब कौन सा आंसर सही होगा इसमें, ऑप्शन बी जो है इसका सही जवाब होगा। क्या ये सबको क्लियर है? ठीक है, तो ये सवाल देखिए 2019 के एग्जाम में पूछा गया था और उसका हाईएस्ट मार्क्स जो गया था 2019 के पेपर का वो तकरीबन पैंसठ के आसपास था। तो आप समझ सकते बड़े कई क्वेश्चन आपको सामान्य से क्वेश्चन मिल जाएंगे जो आप थोड़ा बहुत भी पढ़ के गए हो तो आप बन, बना सकते हैं। ठीक है, कई क्वेश्चन मिल सकते हैं इस तरह के। फिर आते हैं अगले सवाल की तरफ। तो ये सवाल जो आपको दिख रहा है ये पिछले बार के एग्जाम में पूछा गया है, मतलब कि 2023। बड़ा सामान्य सा प्रश्न है, क्या लिखा हुआ है, ए और बी कैसे सेट है, नॉन एम्प्टी सेट है। इसका मतलब ए का जो मान है वो फाई नहीं है, ए का मान फाई नहीं हो सकता क्योंकि नॉन एम्प्टी है, बी का भी मान फाई नहीं हो सकता क्योंकि नॉन एम्प्टी है। तो इनमें से कौन सा स्टेटमेंट ट्रू होगा? तो पहला स्टेटमेंट बोलता है ए इंटरसेक्शन बी फाई है, तो ये प्रदर्शित करता है या तो ए का मान फाई होगा या बी का मान फाई होगा, लेकिन पहली ही लाइन बोलता है कि वो नॉन एम्प्टी सेट है, तो ए और बी का मान कैसे फाई हो सकता है, नहीं हो सकता, तो ऑप्शन ए गलत हो गया। फिर उसके बाद बोलता है यदि ए बी का सबसेट है तो A intersection A minus B five होना चाहिए। अब यहाँ पर ना इस चीज को थोड़ा हम वेन डायग्राम से समझे तो ज्यादा अच्छा होगा। देखिए सबसे पहले ये हो गया, अच्छा ये ए बी का सबसेट है ना, तो हम इस तरीके से बना देते हैं ये बी को, ठीक है, क्योंकि बी बड़ा है, बी पर सेट है और ए उसका सबसेट है, तो ये बन गया ए, समझ गए। तो ये बी और ये हो गया ए। अब क्या लिखा है, A minus B. A minus B का मतलब होता है ए में से उन एलिमेंट को हटा दो जो कि बी के अंदर आ रहे हैं। तो भाई ए के अंदर से अगर उनको हटा दोगे जो बी के अंदर आ रहे हैं तो वो सारे हैं, तो पूरा हट जाएगा ए के अंदर। तो ए के अंदर क्या बचेगा, कुछ नहीं बचेगा। कुछ नहीं बचेगा तो मतलब क्या बचेगा, फाइव बचेगा, फाइव हो गया वो। और ए का अगर फाइव के साथ इंटरसेक्शन लूंगा तो क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा। तो इसका मतलब कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, बी करेक्ट हो जाएगा। बाकी भी अगर देखना है तो देखिए बड़ी आसानी से यहां देख सकते हैं। ऑप्शन सी गलत कैसे है वो भी देख लीजिए। अगर ए बी का सबसेट है तो बी यूनियन ए ए के बराबर होगा क्या, तो ये देख लेते अगर ए बी का सबसेट है तो अगर मैं दोनों का यूनियन लूंगा तो यूनियन किसके बराबर होगा, बी के, ना कि ए के, इसलिए ऑप्शन सी गलत है। ऑप्शन डी क्यों गलत है, देखिए ये अगर ऐसा लिखा हुआ है ना करली ब्रैकेट के अंदर अगर जीरो लिखा हुआ है तो ये एक एम्प्टी सेट नहीं है, ये एक नॉन एम्प्टी सेट है, क्योंकि इसमें एक अवयव है, वो कौन सा है, शून्य, तो इसको हम फाई नहीं बोल सकते। थैंक यू, आज की क्लास फिर मैं यहीं एंड करता हूँ।